ये परिक्षा पर चरता है लेकिन सिर्फ परिक्षा की ही चरता नहीं नवास्कार तालकर टोरा इंडोर स्टेडियम से आपका स्वागत है आज का दिन देश भर के चात्र उनके ठीचर्ज और माता पिता के लिए बहुत महत्वपूर है और यहां उनका उत्साह देखते ही बनता है क्यूंकि आज माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोधी जी परीक्षा पे चर्चा के जरिये देश और विदेश के छात्रों से मुखातिव होंगे और परीक्षा से जुड़ी परिशानियों पर बातचीत करेंगे अपने अनुभव साजह करेंगे और बच्चों के सवालों के जवाब देंगे यो तो जिन्दगी हर मोड पर इम्तिहान लेती है जिसका सामना हम कभी हस कर और कभी रोकर कर ही लेते हैं लेकिन जाने क्यों इम्तिहान के वक्त छात्रू को इतनी टेंशन हो जाती है कि पूछिए मत इसका असर उन पर मानिसिक और शारीरिक दोनों तरीके से पढ़ता है और नतीजा ये कि ना तो पढ़ाई ठीक से हो पाती है और ना ही पेपर ठीक से दिये जाते है उपर से टीचर्स और पेरेंस का प्रेशा सो अलग क्योंकि हर कोई चाहता है इम्तेहान अच्छी तरह हो और बच्चों के अच्छे नमबर आए ऐसे में माननी प्रधान मंत्री श्री नरींद्र बोधी जी ने छातरों के मन को समझा और उन्हें लगा कि इम्तेहान से पहले छातरों से सीधा संपर्ख साधना जरूरी है ताकि उन तक ये संदेश पहुंचाया जा सके कि पढ़ाई लिखाई करते समय जितना हो सके मन को शांत रखना चाहिए उससे आप जो पढ़ रहे हैं वो आसानी से समझा जाता है और इम्तिहान देते वक्त याद रहता है और एक confidence बना रहता है प्रधान मंत्री जी कि ये पहल जिसे छातरों का मनोबल बढ़ सके और तनाव दूर हो सके मोदी जी छातरों से प्रधान मंत्री की तरह नहीं बलके बड़े भाई, मित्र और साथी के रूप में सहज बातचीत करेंगे यहाँ एक informal माहौल होगा और छातर प्रधान मंत्री जी से अपने सवाल पूर्द करेंगे प्रधान मंत्री जी बच्चों के प्रश्नों के जवाब देंगे और बच्चे बिना किसी स्ट्रेस के तैयारी करने, एक्जाम पर फोकस करने और बिना चिंता के अपनी बेस्ट परफॉर्मस देने के लिए प्रेरित होंगे खेच प्रेक्षा कर लस्डा दोड़रा किसी लिए और चाभ स्ट्राइन धर्टराश को लावटेष abळ विद तट्री खेंट्मार्श Но that कि खेच एम झानred 2018, the second in 2019, the third in 2020. These were all town hall interactive sessions. The fourth one was held on the 7th of April 2021 but this was held online and this is the fifth edition of Pariksha Picharcha which is being held here at the Talka Dora Stadium. The Honorable Prime Minister Sri Narendra Modiji conceptualized a unique interactive program Pariksha Picharcha where students, parents, teachers across the nation and also from overseas interact with him to discuss and overcome the stress emerging out of examinations in order to celebrate life as an Utsav, a festival. There was a selection process of the participants. Creative writing competitions were held for students of class 9 to 12, teachers and parents registered on the mygov.in portal from the 28th to December to the 3rd of Feb 2022. The theme for students was exam stress management strategies during COVID-19 and we see the arrival of the man of the moment. The mind, the thought behind Pariksha Picharcha An interactive session with the students of India The Honorable Prime Minister of India, Sri Narendra Modiji Being greeted by the Education Minister, Sri Dharmeendra Pradhan This is a day for children by children. The focus is really on children and here in the foyer we see this exhibition that has been organized here. Which is interesting and curious to see the program of its staff. The focus is very helpful in this session, Dr. Narendra Modiji कोविट विजय ये मॉडल है जिसके जरीए हम देख रहे हैं कि कैसे हमारे देश में कोविट से विजय पाई गई एकता में आनंद, लोकल फुबोकल ये कुछ थीम्स हैं जिन पर यहां पर हम काम देख सकते हैं और ये हैं रुचिका कुमारी जेन बी कपूर्थला से जो कोविट पर विजय के बारे में बता रही है और मा का इंतजार वो एक और स्टाचू है यहां पर और ये पींटिंग्स है जिसका थीम है पंच तत्व और ये जागन और बायू के रूप में पंच महाभूत हमारी स्रिष्टी का आधार मानि गय है और ये आजादी का अमरित महतसफ हमारे देश में आजादी का अमरित महतसफ बड़े गर्व और उत्साह से मनाय जा रहा है ना केवल बड़े बलकि बच्चे चात्र भी इसे उतने ही उत्साह से मना रही है इन पेंटिंग्स का थीम है उत्कृष्ट भारत प्रधान मंत्री जी को बदाते हुए है गायतरी लांडे जो की जेनवी अकोला महाराश्ट्र से है यहां पर हम देख रहे हैं पारम पर इक खेलोने इन खेलोना से खेलते खेलते बच्चे खेल खेल में ही रिष्टों के बारे में दुनिया के बारे में जीवन के बारे में बहुत सी बाते सीख जाते हैं महात्मा गांधी से प्रेरत होकर बच्चे अपने जीवन में उनके आदर्शों को लाने की कोशिश कर रहे हैं और ये है स्वच्चता पर बच्चों का ध्यार रिया विष्क कर्मा के भी जमना कॉलियरी MP से हैं जो बच्चों को ट्रिडिशनल पेंटिंग्स के बारे में बता रही हैं ये मधुबनी पेंटिंग्स हैं तरह तरह की चित्रकलाई हैं जो हमारे देश की पारंपरी कलाओं का हिस्सा है और जिसे बच्चे बना कर हमारी पारंपरी कलाओं के बारे में सीखते हैं नमामी गंगे, a very important project of the Honorable Prime Minister to clean our rivers especially the river Ganga आजादी का महुटसफ a celebration of 75 years of India's independence and a celebration of the great heroes who guard our borders and this painting Indian heroes shows heroes of the pandemic the doctors, the healthcare workers, media personnel and the various other people who remained active despite all the dangers of the pandemic every canvas is a journey all on its own a picture they say is a poem without words and these are some of the fine works we are seeing of the students of various schools from across the country Shubhamma Ji is showing his watercolors he is from KW Jamtara Jharkand Art enables us to find ourselves and lose ourselves at the same time and through these watercolors we see the expression of students of KW schools, Kendra Vidyali schools and Navodaya schools these are various projects that children from Bal Bhavan have made the National Bal Bhavan is an autonomous body under the Department of Education that imparts non-formal education to children between the ages of 5 and 16 the idea here is to encourage children to think creatively to be imaginative through activities which are entertaining and we are seeing some of the creativity of the children of Bal Bhavan here expression through colors monochrome but beautiful nonetheless Papier Marche art is being shown here by using simple everyday things one can create objects of great beauty this is P. Nitish Kumar who is explaining to the Honourable Prime Minister the works of art from various Kendra Vidyalis all children need is just a little bit of encouragement just a bit of guidance and they come into their own the themes here include the need to be more eco-friendly and green and there is a painting of the Honourable Prime Minister himself these were some of the themes that were given to children Azadika Amrit Mohatsav Clean India, Green India Digital Collaboration in Classrooms and Environmental Conservation and Climate Change Resilience the children have expressed these themes in various ways using different materials watercolors, oils, clay to express how they see these themes and these are the sisters Nandita and Nivedita from KV Kottaya they teach Vedic Maths after having mastering Vedic Maths themselves they teach the magic of Vedic Maths to their fellow students so that they can overcome the fear of Maths these two sisters took online free tuitions but for certain sessions they requested the students to donate money to PM Cares and close to 15,000 rupees were raised by them so the children while learning maths also learnt about social responsibility they learnt about contributing their bit in service of the nation and this is Easy Health an innovative device Harsh Vajpayee of KV1 Reva Madhya Pradesh has developed it it senses two parameters temperature and pulse and updates it to a wifi database every 15 seconds doctors get alerted of abnormalities by email and phone call the two sisters have something else to explain to the Honourable Prime Minister they are sharing their videos of how the classes were conducted and how magical Vedic Maths is if you learn it and who can resist the temptation to speak just a little more with the Honourable Prime Minister this is a once in a lifetime chance for these children the Prime Minister always takes keen interest in innovations of all kinds and this is a child prodigy who is sharing with the Prime Minister and this is the origami and this is the Bluetooth serving table and this is the use of the people and this is the use of the people को भी इनी बच्चों ने डवेलब किया है आरियन कुमार जनोंने ब्लुटूथ बनाया है ब्लुटूथ सर्विंग टेबल बनाया है और ये है थ्रीदी प्रिंटर 3D प्रिंटर 3D प्रिंटर्स किन ब्यूस्ट फो all kinds of innovations one just has to keep innovating and experimenting with great confidence the children sharing their innovations with the Honorable Prime Minister that's a little radio transistor transistor with man ki baat a 3D printed radio transistor who knows what all these children will develop and print in the future the Prime Minister has asked the students to autograph this little device for him in just a few moments from now the Honorable Prime Minister will address these children will address these children inside the Talkatoura indoor stadium and they are waiting with bated breath for the Honorable Prime Minister's arrival the Honorable Prime Minister the Honorable Prime Minister will answer questions of children from all across the country some of this will be done virtually while there are some children who are present here who will ask their questions and children have excitedly expressed themselves about this interaction I am Aminya Singh I am Aminya Singh I am Aminya Singh I am Uttar Pradesh I am both excited and nervous at the same time I am feeling very fortunate that I am getting a chance a golden chance to meet a Prime Minister and I am very excited for this I am Aditya from Class 10th Jawahar Navodhya Vidyalaya Paritabad I have never met him so I am going to talk to him and I am going to talk to him so he is very excited for me My name is Priyansha Tiwari I am Kendri Vidyalaya Lili Sambhaag Kaksha Gyaarvi I am a very proud of you that I have a chance to take a part of the church program in the Parikshah Peshachar program but I am a very proud of you to see you in front of me is a very big thing Myself, B.S. Murti Pragya Sati I am in 10th Standard and I am from Kendri Vidyalaya No. 3 Delhi Kent Every year our Honorable Prime Minister comes in front of us and motivates us that how to face the anxiety depression and stress of examination and how to overcome from the depression if we not score good in exams Namaskar I am Sommet Tiwari Kendri Vidyalaya I am talking to you My name is bought by the Shabdini My name is Harishita and I am so proud of you देश के प्रदान मंत्री जी खुद हमारे मारत दर्शन के लिए यहां उपस्तित होंगे इससे हमें जिन्दगी में कुछ अच्छा करने की प्रोथ सहान मिलेगा और हम बहुत कुछ है कि हमें यह सुनेरा अफसर प्राप्तु है बच्चों को क्या सोचना है ये नहीं बलकि कैसे सोचना है ये सिखाने की जरूरत है और यही विचार माननीये प्रदान मंत्री जी का है परीक्षा में चर्चा परीक्षा कैसे दी जाए उसकी तैयारी कैसे हो उसके बारे में तो है ही लेकिन ये जीवन के बहुत बड़े लेसंस हैं कि हम जीवन कैसे जी किसी भी मुसीवत में शांत कैसे रहे और अपनी सोचने की शक्ती को शक्ति शाली कैसे बनाई ये सब माननी प्रधानमंत्री जी हमारे यहां मौजूद छात्रों को बताएंगे उनके टीचर्स को और पेरंट्स को बताएंगे और ये भी बताएंगे कि बच्चों पर इक्जाम्स का स्ट्रेस नहीं होना चाहिए हर बच्चे की अपनी क्षमता होती है उसे उसी हिसाब से तयारी करने चाहिए है 9 tenths of education, it is said, is encouragement education is the power to think clearly the power to act well in the world's work and the power to appreciate life some of the motivational quotes by the Honorable Prime Minister include, if you fail to be disappointed with failure you will be successful you need to move ahead of bad attempts technology is good but its use is in our hands parents should discuss technology as part of the dinner table conversation we are converging due to technology and are becoming narrow-minded this should be used for expansion instead यहाँ पर भी stadium में प्रदान मंत्री जी की अलग अलग तस्वीरे हैं जिनमें उसके कोट्स हैं जो बच्चों को प्रेरथ करते हैं self-confidence is very important it's not a pill or herb there is no tablet that can be consumed for instant confidence we have to build it every day परीक्षा पिचर्चा एक ऐसा माध्यम है जिसके जरिये छात्रों को उनके माता पिता को और अध्यापकों को संतेश पहुंचाया जाए कि इम्तेहान जरूरी तो है लेकिन सब कुछ नहीं है और छात्रों पर अपिक्षाओं का बोज नहीं होना चाहिए छात्रों तक ये संतेश पहुंचाया जाए कि इम्त रूप से पढ़ाई भी बहुत जरूरी है और अनुशासन से पढ़ा जाए जीवन की चाहिए कोई भी परीक्ष क्यों नहों मन जितना प्रसन रहेगा नतीजा हमेशा अच्छा ही होगा यहां तालकटोरा स्केडियम में माननिय प्रुधार मिंत्र जी का आगमन तालियों की जोरदार गड़कड़ा है परिक्षा पे चर्चा दोहजार बाइस के शुब अफसर पर माननेवर सिक्षा मंत्री भारत सरकार श्रीमान धर्मेंद्र प्रधान जी को मानने प्रधान मंत्री जी के अभी नंदन एवं स्वागत है तू सादरा मंत्र कर रहा हूँ माननेवर सिक्षा मंत्री भारत सरकार नमस्कार मित्रों अध्यान तक खुशी और गौरव की विशे है परिक्षा पे चर्चा की पांचवी संसकर में फिप्तेडी सन पे हम सभी का मारगदर सन करने है तू देश की नई पिढ़ी को आसिरवाद देने है तू स्वयंग माननिय प्रधान मंत्री जी हमारी बीच में पधार चुके हैं मैं इस कारेक्रम में देश की शिक्षा परिबार की और से माननिय प्रधान मंत्री जी का हारदिक स्वागत करता हूं उनको अविनन्दित करता हूं मित्रों आज की श्कारेक्रम में देश की सभी राज्यों की माननेवर राज्यपाल, अनेक राज्यों की माननिय मुक्षमंत्री, लगभग सभी राज्य की माननिय शिक्ष्या मंत्री, लाखो स्तानों में करडों की संख्या में विद्यार्थि और युवा, भाई और वेहनें, अविवावक, शिक्ष्यक, शिक्षय इत्री, तधा समग्र शिक्षा परिवार की करडों की जनता, इस कार्य करब में उपस्तित हैं, मैं सभी का शिक्षा विभाग की ओर से स्वागत करता हूँ मित्रों चौथा एडिसन महामारी कोरोना के कारण हम प्रत्यक्चकर नहीं पाए थे आज वड़ी खुशी की बात है भारत समेद विश्व की नागरिकों ने कोरोना को आज पराजीत किया है भारत आज वेक्षिनेशन में दुनिया की एक प्रकार से एक नंबर देश बन चुका है बच्चों को भी कोरोना की ठीका लगना सुरू हो गिया है मित्रों या इस देश की सामुही जनसक्ती की एक परिचायक है यही तो जना अंदलन है यही तो मानन यह परदान मंत्री की जो दिसा है सब को ले के चलना सब की साथ सब की विकास यही उसका मुर्ती मंत रूप है स्कूल की घंटिया फिर से बजना सुरू हो गई है घर से बच्चे निकलने निकल के स्कूल बस में साइकल में विद्या ले जाना सुरू कर दिये हैं देश सहच ताकि और बढ़ चुकी है और देखिए क्या संजोग है हम सब अमुर्त काल में आज से पहुंच चुके हैं आज आदी का 75 साल जब हम मना रहे हैं आज प्रत्यक्ष रूप में शिक्षा जगत की शिक्षा परिबार की ये कार्यक्रम हाय है उजोन हम कर रहे हैं और क्या कार्यक्रम है परिक्षा पे चर्चा मितन हम जिन्दे की में सभी लोगों ने परिक्षा दिया होगा और आज की बच्चे हमारे आज की पिढ़ीतो परिक्षा के लिए तियार हो चुका है परिक्षा सब की मन में थोड़ा चिंता डालती है थोड़ा संका करती है थोड़ा सब को दुविधा में थोड़ा असामंजस्य में थोड़ा चिंता में डालती है पढ़ाई तो हम सभी करते हैं पढ़ाई के साथ साथ जरूरी है अत्मविश्वास मैं आज की कारेक्रम में सभी को एक अनुरोद करूँगा परिक्ष्या की पहले और परिक्ष्या की बाद आपको जब समय मिले कभी एक छोटी सी मूभी यूटूब में है चलो जीते हम माननिय प्रधान मंत्री जवच्पन में एक विद्यार थी थे उन्होंने कैसे जिन्द्यगी को सामना किया परिष्टिती को कैसे सामना किया मुल्य वदों की वारे में कैसे विश्या उनकी सामने आई थी सारे हम को उसमें प्रणा देती है आज ऐसे ही अमृत काल में मित्रो थोड़ा कलपना करिया जो मेरे नन्य हैं नोजवान साथ यहां बैटे हैं जिनकी उमर 14 15 17 साल है यह जब आजादी का हम लोग सताब्दी मना रहे होंगे सो साल तब दुनिया की बागडोर नाकेबल देश की दुनिया की बागडोर आपकी हाथ में आज चुका होगा आपकी के नाते घर की मुख्या के नाते आज परिक्षा पर चर्चा की फिफ्ट एडिसन में तनाब से मुक्ति दिलाने के लिए चोटी चोटी बातों को आपकी साथ शाजा करने के लिए बात चोटी हो सकती है लेकिन उसकी प्रभात दुरुगामी और बहुत बड़ा होता है ऐसे मैं फिर दुबारा माननिया प्रधान मंत्री जी का इस कारेकर में स्वागत करता हूं और आप और देश की करणों बच्चों के बीच में और माननिया प्रधान मंत्री की बीच में दूरी ना बनाते हुए मैं माननिया प्रधान मंत्री जी को विन्यति करता हूं आये और आप सबको नमस्दाइब वैसे मेरा बड़ा प्रिय कारकम है लेकिन कोरोना के कारण बीच में मैं आप बसे साथ को कुछ मिन नहीं पाया तो मेरे लिए आज कारकम तरह विशेश खुशी का है क्योंकि गलंबे अंतराल के बाद आप सबसे मिलने का मोका मिलगा मुझे नहीं लगता है कि परिशा का आप लोगों को कोई टेंशन होगा मैं सही हूँ न मैं सही हूँ न आप लोगों को टेंशन नहीं होगा अगर टेजर होगा तो आपके मापता पीता को होगा क्या करेगा सच में बताईए किसको टेंशन है आपको आपके परिवार वालों को जिनको खुद को टेंशन है वो हाथ उपर करें अच्छा अभी भी लोग हैं अच्छा और जिनका पक्का विश्वाथ है कि मम्मी पपा को टेंशन है वो कौन को है ज्यादा लोग होई है कल विकरम समद नव वर्ष शुरू हो रहा है और वैसे ही ये अप्रिल महिना हमारे देश में अनेक त्योहारों से भरा रहता है बेरी आने वाले सभी त्योहारों के लिए आप सब को बहुत वा शुप कामणा है लेकिन त्योहारों के बीच में एक्जाम भी होती है और इसलिए त्योहारों का मज़ा नहीं ले पाते हैं लेकिन अगर एक्जाम को ही त्योहार बना दें तो फिर यो त्योहार में कई रंग भर जाते हैं और इसलिए आज का हमारा कारगम हम अमारे एक्जाम्ट में क्योहार का वातावन कैसे बनाएं उसको रंगों से कैसे भर दें उमंग उत्सा के साथ हम परिक्षा के लिए कैसे प्रस्थान करें इनी बातों को लेकर के हम चर्चा करेंगे कई साथियों ने बहुत सारे सवाल मुझे भेजे भी है कुछ लोगों ने मुझे आडियो मेसेज भी भेजा हैं कुछ लोगों ने वीडियो मेसेज भेजा हैं मीडिया के साथियों ने भी स्थान थान पर विद्यार्शनों से बाते करके कई सवाल निकाले हैं लेकिन समय सिमा में जीतना कर सकता हूँ उतना जिरूर करूँगा लेकिन मैं इस बार एक नया साहस करने वाला हूँ बस क्योंकि पिछले पांच बार का अनुभव है कि बाद में कुछ लोगों की सिकायत रहती है कि मेरी बात रहे जी मेरी बात नहीं आई वगड़े तो मैं एक काम करूँगा इस बार कि आज जीतना हो सकता है समय की सिमा में हम बाते करेंगे लेकिन बाद में आपको जो सवाल है उसको मैं अगर समय मिला तो वीडियो के माध्यम से कभी प्रवास करते समय मेरे पास मोका होगा तो आडियो के माध्यम से या तो फिर रिटन टैक्स के रूप में मैं नमो एप पर सारे चल्चा को फिर से एक बार आपके सामने जो चीजे यहां छूट गई है उसको रखूँगा ताकि आप नमो एप पर जा करके अब उसमें भी इसमार एक नया प्रहुक किया है माइक्रो साइट बनाई है तो वहाँ पर भी जा करके आप इसका लाभ उठा सकते हैं तो आईए हम कारकम प्रारम करते हैं सबसे पहले कौन है थांक्यू ओनरिबल प्राइम मिनिस्टर सर्व माननिय प्रधान मंत्री जी आपका प्रेरक एवं ज्यान वर्धक उद्बोधन सदयव हमें सकारात्मक उर्जा एवं विश्वास से भर देता है आपके व्रिहद अनुभव एवं ज्यान पूर्ण मार्ड दर्शन की हम सब उठसुक्ता से प्रतीक्षा कर रहे हैं माननिय आपके आशरवाद एवं अनुमती से हम इस कारेक्रम का शुभारम करना चाहते हैं धन्यवाद मानेवर माननिय प्रधान मंत्री जी भारत के राजथानी एतिहासिक नगरी दिल्ली के विवेकानन स्कूल की कक्षा बारवे की चात्रा खुशी जैन आपसे प्रश्न पूछना चाहते हैं खुशी कृप्या अपना प्रश्न पूछिए ये अच्छी बात है खुशी से सुरू हो रहा है और हम भी चाहते हैं कि परिशा पूरी होने तक खुशी ही खुशी रहे माननिय प्रदानमंद्री महोदे नमस्कार मेरा नाम खुशी जैन है मैं कक्षा बारवी विवेकानन स्कूल आनन्द विहार दिल्ली की चात्रा हूँ मानेवर मेरा प्रश्न है जब हम घबराहट के स्थिती में होते हैं तो परीक्षा के समय हम तैयारी कैसे करें धन्यवाद धन्यवाद खुशी माननिवर साहित्रिक परंपरा के परिपेक्ष में अत्यंत सम्रिद्ध प्रदेश 36 गड़ के बिलागपुर के कक्षा बारवी के चात्र ये श्रीधर शर्मा कुछ इसी तरह की समस्या से जूज रहे हैं वह उत्सुक है प्रदान मंत्री जी के समक्ष अपनी बात रखने को श्रीधर कृप्या अपना प्रश्न पूछिए नमस्कार मारणिय प्रदान मंत्री महदे मैं एश्रीधर शर्मा दक्षिनपूर्व मध्यरेल में उचितर माध्य में क्विद्याले नमबर वन बिलासपूर 36 गड़ के कक्षा बारवी आर्ट्स का चात्र हूँ महदे मेरे प्रश्न कुछ इस प्रकार है मैं परिक्षा संबंधी तनाव से कैसे निप्टू अगर मेरे अंक अच्छे नहीं आए तो क्या होगा अगर मुझे अपेक्षित अंक प्राप्त नहीं हुए तो क्या होगा और अन्ततह अगर मेरे ग्रेड अच्छे नहीं आए तुम अपने परिवार की निराशा से कैसे निप्टू? धन्यवाद श्रीधर From the land where the Sabarmati संथ Mahatma Gandhi Ji started his Satyagraha movement I invite Kenny Patel a class 10 student of Vardodra who earnestly seeks your guidance on similar challenges faced by her Kenny, please ask your question Greetings Prime Minister Sir My name is Kenny Patel I am from Threehouse High School Vardodra Gujarat from class 10 My question is how to overcome the stress of completing the whole syllabus with a proper revision to enhance our marks and results and how to take proper sleep and rest during the examination time Thank you Sir Thank you Kenny Maneniyya Pridhan Mantri Ji Khushi, Shrithar Sharma and Kenny Patel are working on the purpose of the process They are working on the country exam stress and how to make the exam and how to make the exam the same and how to make the exam माने निये प्रधान मंत्री जी एक साथ आप लोगों ने इतना सेवाल पूछ लिये हैं कि ऐसा लग रहा है कि मुझे ही पैनिक से गुजरना पड़ेगा देखिए आपके मन में भय क्यों होता है यह प्रश्ण मेरे मन में है क्या आप पहली बार एक्जाम देने जा रहे हैं क्या आप मैं से कोई नहीं है जो पहली बार एक्जाम देने जा रहा है मतलब कि आपने बहुत सारी एक्जाम दे चुके हैं और अब तो आप प्रकार से एक्जाम के इस दौर से आखरी छोर की दर पहुँच चुके हैं इतना बड़ा समंदर पार करने के बाद किनारे पर डूबने का धर ये तो दिमाज में फैटता रही है तो पहली बात है कि आप मन में एक बार तै कर लिजिए कि परिख्या जीवन का एक सहज हिस्सा है हमारी विकास यात्रा का छोटे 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 पढ़ाव है और उस पढ़ाव से हमें गुजरना है फ़र हम गुजर चुके हैं जब इतनी बात हम एक्जाम दे चुके हैं एक्जाम देते देते एक प्रकार से हम एक्जाम प्रूफ हो गये हैं और जब ये विश्वास प्रादा हो जाता है तो ये नहीं आने वाली किसी भी एक्जाम के लिए ये अनुभव अपने आप में आपकी ताकत बन जाते हैं इसे आपके इन अनुभव को जिस प्रक्रिया से आप गुजरे हैं उसको आप कतई छोटा मत मानिए दूसरा ये आपके मन में जो पैनिक होता है क्या ये तो नहीं है कि प्रिपेडनेस में कमी है कहने को दो हम कुछ कहते होंगे लेकिन मन में रहता है मेरा आपको सुझाव है अब एक्जाम के बीच में समझ तो जादा है ये नहीं इस बोच को जीना है कि जो किया है उसमें विश्वास भर करके आगे बढ़ना है हो सकता है एक दो चीजे छूट गई होगी एक आज चीज में थोड़ी जितनी महनत चाहिए नहीं होगी इसमें क्या है लेकिन जो हुआ है उसमें मेरा आत्मविश्वास भरपूर है तो वो बाकी चीजों में भी ओवरकम कर जाता है और इसलिए मेरा आप से आग रहे हैं कि आप इस प्रेशर में मत रहिए पैनिक क्रेट हो ऐसा बातावरन को पन अपने ही मत दीजिए जितनी सहज दिनचरिया आपकी रहती है उतनी ही सहज दिनचरिया में आप अपने आने वाले परिशा के समय को भी बिताईए एक्स्ट्रा कम अधिक जोड़ना तोड़ना वो आपके पूरे स्वभाव से डिस्ट्रमस परड़ा करेगा वो ये करता है तो चलो मैं भी ये करूँ मेरा इद्दोत ऐसा करता है इसलिए उसको अच्छे मार साते हैं मैं भी वो करूँ आप वो कुश मत कीजिए जो आपने सुना है आप वही कीजिए जो इतने समय से आप करते आए हैं और उसमें आप विश्वाव भगे मुझे पका भरोसा है आप पर कि आप बहुत सरलता से उमंग से उत्सा से एक फेस्टिबल मूर में एक्जाम दे पाएंगे और सफल होके रहेंगे Thank you, Honorable Prime Minister Sir for teaching us to accept exams as a natural experience to believe in ourselves Honorable Prime Minister Sir the next question comes from Maysuru in Karnataka renowned for its heritage destinations and national parks Tarun M.B., who is the class 11th student, here seeks a solution to his problem. Tarun, may we have your question, please? Good morning, sir. I am Tarun M.B., studying in class 11th at Jawa Navadaya Vidyalaya, my Suru Karnataka. I express my sincere gratitude in being given an opportunity to participate in the 5th edition of Parisha Pachasda, 2022. My question to our Honorable Premiseur C. Narendra Modi ji is, Sir, how can you see a student focused while studying online? Because there are so many distractions like YouTube, WhatsApp and other social media. It is very difficult to study online without disturbance. Sir, is there any solution for this? Thank you, sir. Thank you, Tarun. Honorable Prime Minister, sir. Sahit Ali, a class 10th student of Silver Oak School, Delhi Cantonment Board, is eager to ask his question on a similar subject. Sahit, please ask your question. Namaskar, Mahudaya. My name is Pradhan Mantriji. I am Sahit Ali, Silver Oak School, Delhi Cantonment Board, is a student of the Speak Aksha. In the past two years, we are doing our studies in the online mode. With the use of the use of the internet, many children have become addicted to social media and online gaming. What do we do to do outside the world? Please, Mark Darshan, please. Thank you, Sahit. Honorable Sir, Kirtana Nair, a class 10th student from Thiruvananthapuram, Kerala, is plagued by the same problem and expects to receive guidance from you, sir. Kirtana's question has been received from Times Now. Kirtana, please ask your question. Hi, I am Kirtana from class 10th in Chrysler School, Thiruvananthapuram, Kerala. As we all know, our classes have shifted online during the pandemic. There is so much distraction in our homes in the form of mobile, social media, etc. Sir, so my question is, how can we improve the learning through online classes? Thank you, Kirtana. Honorable Sir, online education has challenged not only students, but teachers too. Mr. Chandra Chudeshwaran M., a teacher from Krishnagiri, seeks guidance and direction from you. Sir, please ask your question. Namaste, Honorable Prime Minister, sir. I am Chandra Chudeshwaran from the Ashokaliland School, Osur, Tamil Nadu. My question is, as a teacher, conducting online teaching and learning has become a challenge. How best to face it, sir? Thank you, sir. Honorable Prime Minister, sir. Tarun, Saeed, Kirtana, and Chandra Chudeshwaran, sir, are all anxious about the online education has caused them to addicted to and distracted by social media during the last two years. Honorable Sir, from different parts of the country, we have received many similar questions. Out of those, these are the selected ones that sum up everyone's concerns. I request you to please guide them, sir. I have a question in my mind. You have told me that you are going to grow up all over here. Please ask yourself a little bit. When you are reading online, I read and see those? So, when I am reading, it is clear to me, as well as I see the headlines. Can I read? कि मैंने आपको पकड़ लिया है हाकिकत में दोस्त ऑनलाइन या ओफ लाइन इसका नहीं है आप अनुभग कही होगे क्लास में भी बहुत बार आपका शरीर क्लास्रूम में होगा आपकी आँखे टीचर की तरफ होगी लेकिन कान में एक भी बात नहीं जाती होगी क्योंकि आपका दिमाग कहीं और होगा कान को तो कोई दरवाजा नहीं लगाया है कोई खिर्की नहीं लगाई है लेकिन मन कहीं और है तो सुनना ही बंद हो जाता है जो चीजे आफ्लाइन होती है वही चीजे ओनलाइन भी होती है इसका मतलब है कि माध्यम समस्या नहीं है मन समस्या है माध्यम ओनलाइन हो या ओफ्लाइन अगर मेरा मन पूरी तरह उससे जुड़ा हुआ है उसमें डूबा हुआ है मेरा एक खोजी मन है जो उसमें की बारिक्यों को पकड़ने की कोशिश कर रहा है तो आपके लिए ओनलाइन या ओफ्लाइन मैं नहीं मानता हूँ कि कोई फर्क पड़ सकता है और इसलिए हम जैसे यूग बदलता है तो माध्यम भी बदलते रहते हैं अब पहले की जमाना में जो गुरुकुल चलते थे सदियों पहले सास्त्रवर्ष पहले तो बहां तो प्रिंटिंग पेपर भी नहीं थे तो उस समय कोई किताब भी नहीं थे तो ऐसे कंठस्त सब चलता था तो उनकी स्रवन शक्ति इतनी तेज रहती थी कि सुनते थे और उसको कंठस्त कर लेते थे और पीड़ी दर पीड़ी कान के द्वारा सिक करके बाद में युग बदल गया प्रिंटेड मट्रियल आ गया किताबे आने लगी तो लोगों ने उसमें ढाल दिया यह एवालूशन लगातार चलता रहा है यह और यही तो मानव जीमन की विशेस्ता है तो वह एवालूशन का एक हिस्सा है का आज हम और ग्यकोश्चर्ट के मार्दियम से नय टेकनोलजिकल टूल के मार्दियम से बड़ी आसानी से चीजों को प्राप्त कर सकते हैं और बड़े व्यापक रूप से प्राप्त कर सकते हैं इसे हमने एक अपरचुनिटी माइग स Mimi समस्या नहीं मानना चाहिए नेकिन यही सही है कि कभी हमने कोशिस करनी चाहिए हम ओनलाइन हमारी पढ़ाई को एक रिवर्ड के रूप में अपने टाइम टॉमें में रख सकते हैं मुझे पक्का भिस्वास है कि मान दीजिए आपने आपके टीचर के द्वारा मिली हुई नोट्स और स्टांडर्ड मट्रियल कहीं आपको ओनलाइन अवैलेबिल है दोनों को बराबर देखेंगे तो आप ही उसका वैलू एडिशन कर सकते हैं आप कहेंगा टीचर ने इतना बताया था मुझे इतने आज रहा था तेकिन यहां दो चीज़े मुझे अच्छी मिल गई है अच्छे तरीके से मिल गई है मैं दोनों का जोड़ कर दूँगा तो वो आपकी ताकत बहुत बढ़ा देंगे ओनलाइन का दूसरा अब यह है आखिर कर सुच्छा का एक हिस्सा है गिन्यान अर्जन करना अब ओनलाइन और ओफलाइन का सिध्धान्त क्या हो सकता है मैं मानता हूँ ओनलाइन पाने के लिए है ओफलाइन बनने के लिए है मुझे कितना ग्यान पाना है कितना अर्जित करना है मैं ओनलाइन जाकर के दुनिया के जिस छोर से जो भी अवेलिबल है मैं अपने मोबाइल फोन पर या अपने आईपैड पर ले आऊंगा इसको मैं अंगित दूगा और ओफलाइन जो मैंने वहां पाया है उसको पनफ नेकला है मैं आउसर दूँगा मैं ओफलाइन उस जो चीजों को मैं आप मान दीजिए यहां साउथ इंडिया के साथके ने मुझे पूछा आखिर में बड़ा कम करते हुए बात हुई टीचर महोदे ने पूछा तो मैं यह कहूंगा कि मां आउन लाइन आपने डोसा कैसे बनता है कौन से इंग्रेडियन होते है क्या प्रोसेस होता है सब देख कर लिया देकि पेट भरेगा क्या बढ़िया से बढ़िया डोसा आपने कॉम्पूटर में बना दिया सारे इंग्रेडियन कर लिया पेट भरेगा क्या लेकिन वो ग्यान अगर आपने कोशिश की और डोसा बना दिया तो पेट भरेगा और नहीं भरेगा तो online को आपका आधार मजबूत करने के लिए उप्योग करें आपको offline में उसको जाकर के जीवन में साकार करना है शिक्षा का भी असा ही है पहले आपकी जो किताब है वो आपकी जो टीचर है वो आपका जो surroundings है वो बहुत सीमित साधन थे ज्ञान प्राप्त करने के आज असिमीत साधन है इसलिए आप अपने आपको कितना व्यापक कर सकते हैं खुद का विस्तार कितना कर सकते हैं उतनी ही चीजें आप उसको add up करते जाएंगे और इसलिए online को एक आउसर समझीए लेकिन इदर उदर भटक करके काम करते हैं तो फिर टूल भी available है आपने देखा होगा आपके हर gadget में टूल है जो आपको instruction देते हैं warning देते हैं यह करो यह मत करो अब रुख जाओ थोड़े देर आराम करो अब 15 मिट के बाद फिर आना है तो वो 15 मिट के बाद आएंगे आप इस टूल का उप्योग करके अपने आपको discipline में ला सकते हो और मै मैंने देखा एक बहुत सारी बच्चे होते हैं जो ऑन-लाइन इन टूल्स का maximum प्योग करते हैं अपने आपको रिष्टिक करते हैं दूसरा जीवन में खुद से भी जुड़ना ये भी उतना ही महत्व हैं जीतना हाइपड के अंदर गुषने में आनद आता है मोबाइल फॉन के अंदर गुषने में आनद होता है उससे हजारों गुणा आनद अपने भीतर गुषने का भी होता है तो दिन भर में कुछ पल ऐसे निकालिए कि जब आप ऑनलाइन भी नहीं होंगे ऑफ लाइन होंगे इनर लाइन होंगे जितना अंदर जाएंगे आप अपनी उर्जा को अनुभव करेंगे अगर इन चीजों को कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि ये सारे संकत आपके लिए कठनाई प्यदा करेंगे माननिय प्रधान मंत्री जी आपने हमें मूलमंत्र दिया कि जब हम एकाग्रमन होकर अपनी पड़ाई करें तो सफलता हमें अवश्य मिलेगी धन्यवाद महोदे माननिय प्रधान मंत्री जी वैदिक सभिता और सिंदु घाटी सभिता के मुख्य निवासिस्थान पानिपत हर्याना से सुश्री सुमन रानी जोकी एक सिक्षिका है आपके शमक्स अपना प्रश्न रखना चाती है सुश्री सुमनरानी मैम, कृपिया अपना प्रश्न पूछिए सर्वेनाप से प्रश्न है कि नई शिक्षा निती छात्रों को उनके कौशल को विक्सित करने में नए अफसर कैसे परदान करेगी धन्यवाद महाद्या धन्यवाद मैम, मानिवर, पूर्व के स्कॉटलेंड नाम से प्रसिद्ध मेघाले के इस्ट खासी हिल्स की कक्षा, नवी की छात्रा, शीला बैश्न भी आप से इसी विशे पर प्रश्न पूछना चाती है शीला, कृपिया अपना प्रश्न रखे Good morning Sir, I am Sheila Breshnaf of Jawahar Navadaya Vidyalai Moflak, in Skaasi Hills Meghalaya, studying in Class 9th My question to Honourable Prime Minister is, how provisions of national education policy will empower students' lives in particular and society in general and pave way for Naya Bharat Thank you Sir Thank you Sheila श्रद्धे प्रधानमंत्री जी नई सिक्ष्यानीती को ध्यान में रखते हुए इस तरह के कई और भी सवाल देश भर से प्राप्त हुए हैं जिन में विद्यार्थियों ने यह अभिव्यक्त किया है कि हमारी रूची कुछ और होती है हम विशे कोई और पर रहे होते हैं ऐस इतने कम समय में उसका पूरा विस्तार से जवाब देना भी कठीन है पहली बाप तो है यह निउएजुकेशन पॉलिशी के बज़ा हम यह कहें यह नेशनल एजुकेशन पॉलिशी है एनीपी कुछ लोग एन को निउएजुकेशन पॉलिशी है और मुझे अच्छा लगा क आपने पुछा, शायद दुनिया में, शिक्षा की निती निधारन में, इतने लोगों का involvement हुआ होगा, इतने स्तरपर हुआ होगा, ये अपने आप में शायद एक बहुत बड़ा world record है, 2014 से जब मुझसे इस कारे के लिए आप समने पसंद किया, तो शुरुआ आज से इस काम पर हम लगे थे, करीब 6-7 साल तक बहुत brainstorming हुआ, हर स्तर पर हुआ, गाउं के सिक्षकों के बीच हुआ, गाउं के students के बीच हुआ, सहर के सिक्षकों के बीच हुआ, सहर के students के बीच हुआ, boys students ने कहा, girls students ने कहा, दूर सुदूर पहाड़ों में, जंगलों में, यहने एक प्रगार से हिंदुस्तान के हर कौने में, सालों तक इस विशह पर ब्रेंश्टर में हुआ, उस सब के जीस तयाद किये गए, और देश के बहुती अच्छे विद्वान, और वो भी आज के युग को ध्यान में रखत हुए है, जो लोग साइन्स और टेकनलोजी से जुड़े हुए थे, ऐसे लोगों के नेत्रुतों में, इसकी विशत चर्चाएं हुई, उसमें से एक डाब तयार हुआ है, उस डाब को फिर लोगों के बीच में भेजा गया, और पंदरा बीस लाख इन्पूर्स आए, यान इतना बड़ा एक्सेसाइज, इतनी व्यापक एक्सेसाइज, उसके बाद एजुकेशन पॉलिसी आई है, और ये एजुकेशन पॉलिसी को, मैंने देखा है कि, पुलिटिकल पार्टी, सरकार, कुछ भी करें, तो, कहीं गहीं से तो, विरोत का स्वर, कुछ न कुछ तो, हर कोई मोका ढूंडता रहता है, लेकिन मेरे लिए खुशी की बात है, कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का, हिंदुस्तान के हर तपके में, पूर जोज स्वागत हुआ है, और इसलिए, इस काम को करने वाले सब, अभिनंदन के अधिकार, ये लाखों लोग हैं, जिन्हों न ने बनाया है, देश के नागरिकों ने बनाया है, देश के विद्यार्थों ने बनाया है, देश के टीचर्स ने बनाया है, और देश के भविश्य के लिए बनाया है, अब एक छोटा सा विश्य, पहले हमारी हाँ, खेल कूद, एक्स्ट्रा एक्टिविटी माना जाद आपको जो पाटवी, छटवी, साथवी में पड़े होंगे उनको पता होगा अब इस National Education Policy में वो सिक्षा का हिस्सा बना दिया गया है याने खेल कुद खेलना खिलने के लिए बहुत अनिवारी होता है बिना खेले कोई खिल नहीं सकता अगर आप खिलना चाहते हैं, खुलना चाहते हैं तो खेल जीवन में बहुत जरूरी है टीम स्पिरिट आता है, साहस आता है अपने प्रतिशपर्धी को समझने की ताकत आती है यह सारी किताबों में से जो सिखते हैं खेल के मादान में आसानी से सिख सकते हैं लेकिन वह पहले हमारी सिख्षा बेवस्ता से बहार था एक्स्टा एक्टिवीटी था उसको प्रतिश्पर्धा दी अब आप देखते हैं कि परिवरतान आने वाला है और इन दिनों खेल कुद में जो रुची बढ़ रही है तो उसको एक प्रतिश्पर्धा मिलिए फर्क मैं ऐसी चीज बता रहा हूँ कि जो आपको ध्यान में आए कहने के लिए तो मेरे पास बहुत सारी चीज़ है उसी प्रकार से क्या हम विश्वी सदी की नीतियों को ले करके इकिस्वी सदी का निर्मार कर सकते हैं क्या मैं आप लोगों से पूछता हम विश्वी सदी की सोच विश्वी सदी की व्यवस्ता विश्वी सदी की नीति इससे इकिस्वी सदी में आगे बढ़ सकते हैं क्या जर जोर से बताईए ना नहीं बढ़ सकते न तो हमें 21 सदी के अनुकूल अपनी सारी व्यवस्ताओं को सारी नीतियों को ढालना चाहिए को नहीं ढालना चाहिए अगर हम अपने आपको इवाल नहीं करेंगे तो हम ठहर जाएंगे और ठहर जाएंगे साने हम पिछड जाएंगे और इसलिए भी वैसे बीच में समय जितना जाना चाहिए तो उससे जादा चला गया उससे देश का नुक्षान हुआ है लेकिन अब जब हम पहुँच चुके हैं अब जैसे आज हम देखते हैं कि कभी कबार माबाप की इच्छा के कारण रिसोर्सिस के कारण नदिक में व्यवस्था के कारण हम अपनी इच्छा के सिच्छा के लिए आगे नहीं बढ़ पाते हैं और सब प्रेशर के कारण और पतिश्चा के कारण दहरे पर चले गए, हाँ नहीं नहीं, डॉक्टर बना है, लेकिन हमारा जो इंस्टिंक्ट है कुछ और है, मुझे बाइड लाइफ में इंटरस है, मुझे पेंटिंग में इंटरस है, मुझे टेकनोलोजी में इंटरस है, मुझे साइंस में इंटरस है, मुझे रिसर्च में अब कारणों से मेडिकल में तो चला गया है पहले तो गए है तो फिर इस पाइप लाइन में यहां गुशे आप तो आपको वहाई निकलना पड़ेगा दूसरे छोड़े अब हमने कह दिया ऐसा जरूरी नहीं है तो आप प्रवेश कर लिया लेकिन एक सा अब के बात लगा है कि नहीं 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 मेरा रास्ता यह नहीं है मेरा तो मिजाज वह है मैं तो अब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आपको नए रास्ते पर जाने का अउसर देती है सम्मान के साथ अउसर देती है आज हम जानते हैं पूरी दुनिया में स्कील का महत्मे बहुत बढ़ गया है सिरफ सिख्षा, सिरफ ज्ञान का भंडार ये इनप नहीं है, हुनर भी होना चाहिए स्कील होनी चाहिए अब इसको हमने सिलेबस का हिस्सा बनाया है ताकि उसका पूर्ण विकास के लिए उसको खुद को अफसर मिलूँ जाज खोशी हुई मैं अभी एक प्रदर्श्व नहीं देख के आया नेटनल एजुकेशन पॉलिसी का क्या रिफ्लेक्शन होता है वो छोटे से रूप में आज सिक्षा विभाग के लोगों ने रखा था मैं सिक्षा विभाग को बढ़ाई देता हूं यहने बहुत ही प्रभावित था आनन्द आता था कि हमारे आटवी दसवी कष्षा के बच्चे थ्रीवेडी प्रिंटर बढ़ा रहे हैं आनन्द आ रहा है कि हमारे आटवी दसवी कष्षा के बच्चे बेजिक, मैथेमेटिक का एप चला रहे हैं और दुनिया बढ़के स्टूडन्ट उनसे सीख रहे हैं नंदिता और निवेदिता दो बहने में जो मिली मैं बहुत ही सर्प्राइस था हमारी हाँ तो इन चीजों को बुरा माना जाने वाला एक वर्ग होता है लेकिन उन्होंने दुनिया भर में अपने स्टूडन्ट खोज ली हैं वो खुद स्टूडन्ट रहें लेकिन गुरू बन गए अब देखिए उन्होंने टक्लोलोजी का भरपूर उप्योग किया है टेक्लोलोजी से वो डरे नहीं है, टेक्लोलोजी का उप्योग किया है, उसी पकार दे, मैंने देखा, कोई स्कल्प्टर्स बनाए हुए है, कोई अच्छे पेंटिंग बनाए है, और इतना ही नहीं, उसमें वीजन था, ऐसे ही करने के लिए नहीं किया गया, मैं उस वीजन को अनुभो करता था, इसका मतलब हुआ, कि नेशनल एजुकेशन पालिसी, व्यक्तित्व के व्यकास के लिए, बहुत सारे अवसर दे रही है, और इस अर्थ में मैं कहूंगा, कि हम जितनी बारी किसे, नेशनल एजुकेशन पालिसी को समझेंगे, और प्रत्र में उसको धरती पर उतारेंगे, आप देखिए, मुल्टिपल बेनिफेट्स आपके सामने होंगे, तो मेरी देश भर के टीचेस को, देश भर के शिक्षा विदों से, देश भर के स्कूल्स से, मेरा आग्रह है, कि आप इसकी बारी कियों को जमीन पर उतारने के नएने तरी के डेवलप कीजिए, और जितने जादा तरीके होंगे, उतने ही जादा अवसर प्राप्त होंगे, मेरी शुपामना है, ओनरीबल अओन प्राप्तार मिनिस्टर सब्सक्राइब नए एक जिए वाजिए अनोरीबल जी शुपामना है, ओनरीबल आवसर नवी शुपामना है, हम खेलेगे तो अवस्य खेलेंगे। Honorable Sir, Roshni of Rajkia Kanya Intercollege in the industrial town of Ghaziyabad seeks respected Prime Minister's help and guidance on certain issues. Roshni, please ask your question. नमस्कार मौद्य, मानिन्य प्रधानमंत्री जी, मैं रoshni Rajkia Kanya Intercollege विजे नगर गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में 11 विक अक्षा की छात्रा हूँ. मानिवर, मेरा प्रश्णी यह है कि, मुझे आज चार रहे है कि, क्या छात्र परिक्षा से डरते हैं या अपने माता-पिता और शिक्षकों से, क्या हमें परिक्षा को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए, जैसे कि हमारे माता-पिता या शिक्षक हम से उम्मीद करते हैं, या बस त्योहारों की तरह उनका आनंद लें किरपया हमारा माघदर्शन करें धन्यवाद थांक यू रोशनी पांच नदियों के छेत्र गुरू की भूमिस्तित सम्रिध राज पंजाब के भटिंडा से दस्वी की चात्रा किरनप्रीत इसी विशय पर अपना प्रश्न पूछना चाती हैं किरनप्रीत कृपया अपना प्रश्न पूछें गुद मॉर्निंग ओन्रेबर्स प्राइम मिनिस्टर सर्व माइनम इस किरनप्रीत कौर और क्लास 10 आई स्टड़ी इन दून पब्लिक सीनिर सेकेंडरी स्कूल कलियान सुखा दिस्ट्रिक बठिंडा पंजाब ब्सक्टी कृटि इस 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 प्राइम इफ इस प्राइम्स इसाम इन डुटर और क्यों ऐस्ट जार्टी बट्रार आंने स्टार्योच फरते हैं लुट्वा इस यरूड इसनिर ऑ्रह इस उन प्रैंट ।र्श्यवाद किरनप्रीत बट्स आई मैं इस एंट आषम इनृट, also find it a challenge to deal with the expectations of their parents and teachers we look forward to your advice honorable sir रोशनी क्या कारण है कि आपने जब इस सवाल पूछा है तो सबसे ज़्यादा पालिया बजी क्या कारण है मुझे लगता है कि आपने सवाल स्टूडन के लिए नहीं पूछा है आपने बड़ी चतुराई से पैरेंट्स और टीचर के लिए पूछा है और मुझे लगता है कि आप चाहती है कि मैं आज यहां से हरे की पैरेंट्स को और टीचर को कुछ यहां से कह दूँ ताकि आपके खावा जाए इसका मतलब कि आप पर प्रेशर है टीचर का आप पर प्रेशर है परेंट्स का और इसलिए आपको उल्जन है कि मैं मेरे लिए कुछ करूँ कि उनके कहने पर करूँ अब उनको समझाने पा रहे हैं और मैं अपना छोड़ नहीं पा रहा हूँ यह आपकी चिंदा मैं महसूस कर रहा हूँ मैं सबसे पहले तो परेंट्स को और टीचर्स को यह जरूर कहना चाहूंगा कि कृपा करके आप मन में सपने लेकर के जीते हैं या तो जो सपने आपके खुद के अधूरे रह गए हैं आप जो करना चाहते थे अपने विद्यार्थी काल में हैं आप जो अपने जीवन में करना चाहते थे वो नहीं कर पाए और इसलिए दिन रात आपको लगता एक बस इसको तो वो बना के रहूंगा याने आप अपने मन की बातों को अपने सपनों को अपनी अपेच्छाओं आकांच्छाओं को अपने बच्चे में एक पकार से इंजेक करने की कोशिश करते है बच्चा आपको रिस्पेक्ट करता है माबाग की बात को बहुत महत्पद देता है दूसरी दर पीचर कहते है देखिये तुम्हें यह करना है तुम यह करो हमारी स्कूल में तो यह है रहता है हमारी तो ये परंपरा है आपका मंत कुछ तीसरा ही करता है और ज्यादा तर हमारे बच्चों के विकास में ये जो confused और contradictory जो प्रभावों के बीचलों से गुजरना पड़ता है ये उसके लिए बहुत बड़ी चिंदा का विश्य होता है और इसलिए पुराने जवाने में टीचर का परिवार से संपर रहता था परिवार के हर लोग को टीचर जानते थे और परिवार भी अपने बच्चों के लिए क्या सोता है उसे टीचर परिचित होते थे टीचर क्या करते हैं कैसा करते हैं वो उसे parents परिचित होते थे याने एक प्रकार से सिख्षा एक चाह स्कूल में चलती हो और सिख्षा घर में चलती हो हर कोई एक ही platform पर होता था और उसके कारण अब क्या हुआ है बच्चा दिन भर क्या करता है माबाप को समग नहीं है जानते नहीं है टीचर को syllabus से लेना देना है मेरा syllabus पूरा हो गया मेरा काम हो गया मैंने अच्छी तरह से पढ़ाया बहुत मेहनद कर पढ़ाते है ऐसा नहीं के नहीं पढ़ाते लेकिन उसको लगता है या teachers हो या school का environment हो हम बच्चे के शक्ति और उसकी सीमा है उसकी रूची उसकी प्रवृत्ति उसकी अपेक्षा उसकी अकांख्षा इन सब को बारीकी से अब्जर नहीं करते हैं उसको जानने समझने का प्रयाश नहीं करते हैं और हम उसको धका मारते जाते हैं तो कहीं ने कहीं वो लड़ खड़ा जाता है और इसलिए मैं रोशनी के माध्यम से सभी parents को सभी teachers को कहना चाहूंगा कि आप अपने मन की आशा अपेक्षा के नुसार अपने बच्चों पर बोज बढ़ जाए इससे बचने का प्रयास करें और हर बच्चे के पाँच एक strength होती है हर माबाप कोई सुकारना होगा कि आपके तराजू में वो fit हो या न हो लेकिन परमात्मा ने उसको किसने किसी विशेश्त ताकत के साथ भीजा है उसके अंदर कोई सामर्त है ये आपकी कमी है ये आपकी कमी है कि आप उसके सामर्तों को पहचान नहीं पाते हो ये आपकी कमी है कि आप उसके सपनों को समझ नहीं पा रहे हो और इसलिए दूरी वही से बन जाती है और मैं चाहूँगा बच्चों से कि आप प्रेशर के बीच भी अब ये तो मैं नहीं कहूँगा माबाप का मत सुनो मैं ये तो नहीं कहूँगा टीचर की बात मत सुनो ये तो सला ठीक नहीं होगी सुनना तो हई है वो जो कहते उसको समझना है लेकिन हमें उन चीजों को स्विकार करना है जो हमारे भीतर भाव सहज रुप से आपने देखा हुगा धर्टी भी वैसे तो निरीजीव लगती है एक बीज बोएंगे तो उसमें से कुछ नहीं निकलता है लेकिन उसी धर्टी पर दूसरा बीज बोएंगे तो बहुत कुछ निकल के आता है बहुत बड़ा बटपुरुख बन जाता है दोस्थ धर्टी का नहीं है कौन सा बीज बोया है उसपर है और इसलिए आपको पता है कि कौन सी चीज आप आसानी से एड़ब पर लेते हैं कौन सी चीज आपको मन के साथ एक नम उसमें आगे बढ़ जाते हैं आप जी जान से उसमें जिटते जाएए आपको कभी बोज महसुस नहीं होगा और शुरू में साइट शुरू में रुकावट आएगी लेकिन बाद में परिवार गर्व करने लग जाएगा हाँ हम तो सोते हैं कि इसमें ये बहुत अच्छा किया आज तो हमारा नाम रोशन हो गया चार लोगों के बीच में बैठते हो तो तारीफ होती है जो कल तक आपको ताकत को स्विकार नहीं करते थे वो आने वाले समय में आपी के ताकत का गवरोग भान करना शुरू आप हसते खेलते उमंग के साथ जो मिनिममम रिक्वार्मेंट है उसको पूरा करते हुए अतिरिक्ते जो सामरते है उससे जोडते हुए आगे बढ़ेंगे आपको भौत फायदा होगा श्रधेय प्रधानमंत्री जी आपने अभी भावक एवं शिक्षक की आशाओं अपेक्षाओं के बीच बच्चों की रूची एवं अकांशाओं को नई शक्ती दी है आपका कोटी-कोटी धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, from the culturally rich city of Delhi, Vaibhav, a class 10th student of Kendra Vidyalet Janakpuri, earnestly seeks your counsel regarding his problem. Vaibhav, please ask your question. नमस्कार पदानमंत्री जी, मेरा नाम Vaibhav कनोजिया है, मैं कक्षा दस्वी का चात्र हूँ. मैं केंद्रे विद्याले जनकपूरी दिल्ली में पढ़ता हूँ, महोदे, मेरा आपसे ही है प्रेश्ण है कि, how to stay motivated and succeed when we have so many of backlog. Thank you, Sir. माननिये प्रधानमंत्री जी, स्थापत्य और चित्रकला के धनी, राजिस्थान के जैपुर की कक्षा बारवी की छात्रा, कोमल शर्मा आपसे अपनी परिशानी का हल चाहती है. कोमल, क्रपया अपना प्रश्ण पूछे. मेरे प्रधानमंत्री जी मौदे, मेरा नाम कोमल शर्मा है. मैं राज किये बालिका उजमादे में क्विध्याले बगरु जैपुर कक्षा बारवी की छात्रा हूं. मेरा प्रश्ण आपसे ये था के मेरे एक सह पार्टी का एक पर अच्छा नहीं गया है, तो मैं उसे दिलासा कैसे दू? धन्यवाद. धन्यवाद कोमल. ठौन्यवाद कोमल. होल्ब प्राम मिनिस्टर सिर।, आर इंपल, a class 10 student of Qatar is overwritten by a similar problem. आर इंपल, please go ahead and ask your question. आर इंपल, मेरा नि अन्हीं एपन आर अवाद निन स्कूल, Doha, Qatar. My name is Aरइन Eben of class 10. My questions to the Honorable प्राम मिनिस्टर of India are these. how to stop myself from procrastinating and how to keep away my exam fears and the sense of lack of preparation Thank you Aaron Honorable Prime Minister Sir Vaibhav, Mr. Pradhanji Komal and Aaron are eager to gain from your wisdom on how to handle the problem of lack of motivation and how to sustain commitment to academics Also, many other students from all over India want to know how to ensure that they participate equally in extracurricular activities to be well-integrated individuals Kindly guide all of us sir But first of all, you must observe yourself that which things are happening that are completely demotivated हो जाते हैं, आपको पता चलेगा, आप दिन भर देखेंगे, सब्ता भर देखेंगे, मैने भर देखेंगे, तो आप पकड़ पाएंगे, कहा जब ऐसा होता है, तो मैं यह लगता है, मैं कुछ नहीं कर सकता, यह मेरे लिए कठीन है, तो एक, खुद को जानना, और उसमें भी, वो कौन सी बाते हैं, जो मुझे हताश कर देती है, निराश कर देती है, एक बार उसको जान ले, और उसको एक बार लंबर बॉक्स में डाल दे, ठीक है, फिर आप कोशिश किजिए, कि वो कौन सी चीजे हैं, जो सहज रुफ से आप को मोटिवेट करती हैं, जो बाते सहज रुफ से आपको मोटिवेट करती हैं, उसको आप आइडेटिफाएगेजिए, मान दीजिए, आपने कोई बहुत अच्छा गाना सुना, सिर्व उसका संगीत नहीं, उसके शब्दों में कुछ चीजे ऐसी है, कि आपको लगता है, हा आप अचानक नए सिरी से सोचना सुरू कर देते हैं, किसे ने आपको बताया था, नहीं बताया था, लेकिन आपने खुद को तयार किया था, कि वो कौन से चीजे हैं, जो मुझे मोटिवेट करती हैं, आपने पकड़ लिया, तो आपको मन करेगा, हाँ, ये मेरे लिए मत पढ़िए, बार-बार किसी को एक जा के मत कहो, ये मेरा मूड नहीं है, मुझे मजा नहीं आता है, फिर आपके अंदर एक ऐसी विक्नेश पैदा होगी, कि हर बार आप सिंपती चाहेंगे, फिर आपका मन करेगा, मम्मी मेरे पांस बैठे, जरा मुझे पुछकारे, पु कुछ पल तो अच्छे चले जाएंगे, और इसलिए कभी भी उन चीजों के विशे में सिंपती गेन करने के लिए उप्योग मत कीजिए, कभी मत कीजिए, है जिमन में मुसीबत आई, निराशा आई, हतास आई, मैं उसको खुद जिऊंगा, मैं उससे जम करके उससे जंग क करूँगा, और मेरी ही निराशा, मेरी उदासिंता को मैं ही खत्म कर दूँगा, मैं ही उसको कबर में घार दूँगा, ये विश्वास कर दाशा है, दूसरा है, हम किन चीजों को अबज़र करते हैं, कभी कभी, कुछ चीजों को अबज़र करने से भी, हमें बहुत परिणा मिलती है, अब मालीज़े, आपके ही परगर में, एक तिन साल का बच्चा है, दो साल का बच्चा है, उसको कुछ लेना है, लेकि उसके लिए बड़ा मुश्किल है, आप दूर से देखते रहिए, कि वो गिर जाएगा, पहुंच नहीं पाएगा, ठक जाएगा तो थोड़ी देर चला जाएगा, फिर आएगा, फिर कोशिश करेगा, मतलब आपको वो सिखा रहा है, कि ठीक है, मेरे लिए मुश्किल है, लेकिन मैं अपनी कोशिश नहीं छोड़ूंगा, ये मोटिवेशन, क्या किसी स्कूल में किसी ने पढ़ाया था क्या, उस दो साल के बच्चे को कोई प्रामिस्टर गया था कहने के लिए क्या, किसी प्रामिस्टर ने समझाया था क्या, तरे निरास मत हो जा बेटे, खड़ो जा दोड़ो, ऐसा कि ने गया था क्या, जी नहीं, इश्वर ने ए इन चीजों को अबसर किया है, आपने देखा होगा, कि कोई दिव्यांग अपनी कुछ गतिवीती करता है, उसने अपने तरीके दून ले हैं, बहुत अच्छे तंग से करता है, लिकि हमने माइलूटली अबसर किया कि देखे भाई, इश्वर ने उसकी इतनी शदीर में कमिया दी है, लेकि उसने हार नहीं मानी है, उसने अपनी कमियों को ही शक्ति बना दिया है, और वो शक्ति खुद को तो दोड़ाती है, वो शक्ति अगर देखने वाला ने, अबसर करने वाला, जो निरिख्षन करता है, उसको भी प्रेणा देती हैं, हम कोशिश करें, हमारे आज पास जो चीजे हैं उसको हम उस रूप न अबज़र करें उसकी विखनेस इसको अबज़र न करें उस कमियों को उसने कैसे मात किया है उन कमियों को वो कैसे मात करता है उस प्रक्रिया को बारी किसे देखिए आप फिर अपने आपको उसके साथ को रिलेट करेंगे कि हाँ मैं ऐसा होता है तो मैं भी शायग ऐसा कर सकता हूँ इश्वन ने तो मुझे हाथ पर सब बहुत बढ़िया दिया है मुझे तो कोई कमी नहीं है मैं तो चुप बढ़ रहा हूँ आप खुद दोड़ने लग जाएंगे और इसलिए मुझे लगता है कि दूसरा एक विशे है क्या कभी आप खुद की एक्जाम लेते हैं क्या आप अपनी एक्जाम भी तक में लीजिए कोई आपकी एक्जाम कौन ले जैसे मैंने साथ मेरी जो किताब है एक्जाम बॉरियर उसमें एक जेगा पर यह लिखा हुआ है कि आप कभी एक्जाम को यह चिठी लिख दो हेडियर एक्जाम और उसको लगवर तू क्या समझते हो मैंने यह तैयारी किये मैंने यह महनत किये मैंने इतना प्रयास किया है मैंने यह पड़ा है मैंने यह लिखा है मैं इतनी नोटे भरी हुए मैं टीचर के साथ इतने गंटे बैटा हूँ मैंने मम्मी के साथ इतना समय बिता है मैं मेरे पड़ोसी की छात्र ने अच्छा काम किया उसकी जाके अरे मैं इतना सिकर का यह तुम कौन होते हुम मेरा मुकाबला करने वाले कि कुम क्या होते हैं मेरी एक्जाम लेने वाले इतम्हारी एक्जाम ले रहा हूँ मैं देखता हूँ तो मुझे नीचे गिरा कर कि प aven лे ठीता हूँ कभी तो करिए कभी-कभी आपको लगता है कि भाई मैं यह जो सोचता हूँ सही है गलत है आप ऐसा किजिए एक बार रिपले करने की आदत बनाईए रिपले करने की आदत बनाएंगे तो आपको एक नया नई दृष्टी मिलेगी जैसे क्लास के अंदर को सीख कर गया हो आपके तिन weird行 है बेठिए और आज जो सिखा है आपी teacher बनके आपके तीन दोस्तों के सिखाई है फिर दूसरा दोस और तीन को सिखाई फिर तीसरा दोस और तीन को सिखाई फिर चौथा दोस यानि एक प्रकार से जितना जितने पाया होगा वो परोसेगा और हरेट को ध्यान में आयेगा देखे यार उसने इस बिंदु को पकड़ा था मिज से छूड़ गया था उसने इस पॉइंट को पकड़ा था मुझसे छूड़ गया था चारे लोग जब रिप्ले करेंगे उस बात को और खुद आप करेंगे किताब नहीं है कुछ नहीं है सुना उसुना है आप देखिए वो आपका अपना बन जाएगा आप चीजों को आपने देखा होगा कहीं को ढटना गटी हो बड़े बड़े पुलिटिकल लीडर को भी यह टीवी बाले खड़े हो जाते ने डंडा लेकर के और आपने देखा होगा वो जवाब देने में दुर। कुछ लोगों तो पीशे से प्रॉम्टिंग करना पड़ता है आपने देखा होगा लेकिन एक गाउं के महिला है कहीं एक्सिदेंट हुआ है और कोई टीवी बाला पहुंच गया उसने बेचारी को टीवी कहा है मालूम भी नहीं है और उसको पूछ लिया आप देखे बड़े आत्मविश्वास के साथ वो सारा वहनन कर देती है कैसा हुआ था पर ऐसा हुआ था फ्ला ने आयते डिगने आयते ऐसा और परफेक्टली चीज़ों बता क्यों क्योंकि उसने जो अनुभव किया उसको वो आत्मसाथ कर लेते हैं और उसके कान उसको रीप्ले बड़े आसा इसे कर लेते हैं और इसलिए मैं मानता हूँ कि आप अपने आपको खुले मन से इन चीजों से जोडेंगे तो कभी भी निराशा आपके दर्वाजे पर दस्तक नहीं दे सकती है अनुड प्राइम अनुड प्राइम मांतरी जी अपनी कला संस्कृती और परंपराओं के लिए प्रसिद्ध घंम तेलंगाना से यादा अनुशा जो की बारवी कक्षा की छात्रा है आपसे अपने प्रश्ण का समाधान चाहती है अनुशा कृपिया अपना प्रश्ण पूछिए महानरीय प्रजान मतरी जी थमस्कार मेरा नाम यादा अनुशा है मैं गौवर्नमेंट जूनियर कॉलिज नाहुलंजा में बारह काफ्षा पदा ही हूँ मैं कमम जिले तलंगान से हूँ सर मेरे सवाल यहाई की जब सिख्षक हमें पढ़ाते हैं तो हम समझ जाते हैं लेकिन खुछ समय या कुछ दिनों के बाद हम बुल जाते हैं खुरुपया इसके बारे में मेरी मदद करें धन्यवाद सर धन्यवाद अनुशा मान्यवर हमें एक अन्य प्रश्ण नमो एप के माध्यम से प्राप्त हुआ है जिसमें प्रश्ण करता गायत्री सक्सेना जानना चाहती है परिक्षा देते समय उनके साथ अकसर ऐसा होता है जो पढ़े और याद किये हुए विशे हैं वो भी परिक्षा हौल में भूल जाते हैं जबकि परिक्षा से पहले या परिक्षा के बाद साथियों से बात करते समय उन्हें वही जवाब ध्यान में रहता है ऐसी स्थिति को बदलने के लिए क्या करना चाहिए मान्यवर, अनुशा एवं गायत्री सक्सेना के जैसे प्रश्न अनेक अन्य लोगों के मन में भी है जिनका संबंध स्मरन शक्ती से है कृप्या इस दिशा में मार्ग दर्शन कर क्रितार्थ करें माने नियव प्रधान मंत्री जी शायद हर विद्यार्फी के दिमाग में ये विशय कभी ने कभी तो एक समस्या बन करके खड़ा हो ही जाता है हर एक को लगता है कि मुझे याद नहीं रहता है ये मैं भूल गया लेकिन आप अगर देखेंगे इवन एक्जाम के टाइम पर अचानक ऐसी चीज़े आपकी निकलने लगेगी कि आप आपको कभी एक्जाम देवारा रहे मैंने तो पिछले हपते भर में कभी इस विशय कुछ हुआ नहीं था अचानक क्वेश्चन आ गया लेकिन मेरा जवाब बहुत अच्छर हो गया मतलब कहीं पर स्टोर था आपका भी ध्यान नहीं था अंदर स्टोर था और वो स्टोर क्यों था क्योंकि जब वो भर रहे थे तब दर्वाजे खुले थे कभड़ खुला हुआ था इसलिए अंदर हो गया अगर कभड़ बंद होता कितना ही परोस्ते कुछ नहीं जाता और इसलिए कभी-कभी ध्यान शब्द ऐसा है कि लोग उसको योगा, मेडिटेशन, हिमालय, रुशी, बुनियों वहां जोड़ देते मेरा बड़ा सिंपल सा मत है ध्यान का मतलब क्या है अगर आप यहां आए लेकिन अभी आप सोते होंगे कि मम्मी घर पे टीवी देखती होगी वो धुनती होंगी मैं किस कौने में बैठा हूँ मतलब आप यहां नहीं है, आप घर में है आपके दिमाग में यह हैं कि मंवी भी देखती होगी कर नहीं देखती होगी जहनों है I would not a त्था हूंगा एक नहीं आया होगा है आपका ध्यान यहां होना चाहिए था लेकिन आपका ध्यान वहाँ है मतलब भा कि बेध्यान है अगर आप यहां है तो आप ध्यान में है आप वहाँ है तो बेध्यान है और इसलिए ध्यान को इतनी सरलता से जीवन में स्विकार कीजी आप इतनी सरलता से जुकारगी यह कोई बहुत बड़ा साइंस है और कोई बहुत बड़ा नाक पकरकर के हिमाले में जाके बैटना पुड़ता ऐसा नहीं है जी बहुत सरह है आप उस पल को जीने की कोशिश कीजिए अगर उस पल को आप जी भर के जीते हैं तो वो आपकी शक्ति बन जाता है बहुत से लोग आपने देखते होंगे सुबेच चाई पीते रहते होंगे अख़बार पढ़ते होंगे परिवार की लोग कहते हैं अरे पानी गरम हो गया चलो जल्दी नाने ले चलो नहीं नहीं मुझे अख़वार पढ़ना है फिर करेंगे नहीं नहीं नास्ता गरम हो है ठंदा हो जाएगा फिर भी करेंगे नहीं मुझे अख़वार पढ़ना है कभी मुझे अख़वार पढ़ना है कभी मुझे उन मातां उसे मैं कहता हूँ क्यों वो ना जागरग है नव उस पल को जी रहा है वो आधतन पन्ने घुमा रहा है आछे देख रही है चीजे पड़ी जा रही है कुछ भी रेजिस्ट नहीं हो रहा है और अगर रेजिस्ट नहीं हो रहा है तो मेमरी चिप में जाता नहीं है और इसलिए आपके लिए पहली वावश्रक्ता ये है आप जो भी करे उसे उस वर्तमान को और मेरा अभी भी मत है कि परमातमा की इस रष्टी को सबसे बड़ी कोई सोगाद है अगर मुझे कोई पुछेगा तो मैं कहूंगा वो सौगाद वर्तमान है जो इस वर्तमान को जान पाता है जो इस वर्तमान को जी पाता है जो इस वर्तमान को आत्मसत कर पाता है उसके लिए भविश्य के लिए कभी भी क्वेश्चन मार्क नहीं होता है और मेमरी का भी यही कारण है कि हम उस पल को नहीं जीते हैं और उसके कारण हम उसको घवा देते हैं दूसरा मेमरी का जीवन से समन्ध होता है सिर्व एक्जाम से है यह सोचोगे तो फिर तो आप उसकी कीमत ही नहीं समझते हैं उसका मुले ही नमसाबता है अगर माल दीजिए आपके किसी दोस्त का जन्मदिन आपको याद रहा और आपने जन्मदिन पर उसको फोन किया आपकी तो वो memory थी जिसके करण आपको जन्मदिन याद रहा लेकिन वो memory आपके जीवन के विस्तार का कारण बन जाता है, जब उस दोस्त को टिलीफोन जाता है, उसको अधे वा, उसको मेरा जन्मदिन इतना याद था, मतलब मेरे जीवन की एमियत उसके जीवन में है, वो जीवन भर आपका बन जाता है, कारण क्या था, वो एक मेमरी, मेमरी जीवन की विस्तार का बहुत बड़ा, बहुत बड़ा कटलिक एजन्ट है, और इसलिए हम हमारी स्मृति को सिरफ परिक्षा तक, सवाल जवाब तक सिमित न करें, आप उसका विस्तार करते चलिए, जितना विस्तार करेंगे, चीजे अपने आप जुड़ती जाएगी, दूसरा, आप कभी दो बरतन लीजिए, दो बरतन में पानी भरिए, पानी भर करके उसके अंदर एक कोईन रखिए, दोनों में, पानी शुद्ध है, स्वच्च है, दोनों एकी प्रकार का पानी है, दोनों एकी प्रकार के बरतन है, दोनों एकी प्रकार के उसमें कोईन है, और आप उसको देखें लेकिन एक बरतन है जो हिल रहा है पानी इदर उदर हो रहा है नीचे कोईन है दूसरा स्थीर है आप देखेंगे कि जो स्थीर पानी वाला कोईन है वो आपको परफेक्ट दिखता है और सकता है उस पर लिखी हुई चीज भी दिखाई दे और जो पान हिल रहा है वहां पर भी वही कोईन है उतना ही जहरा है बरतन हील रहा है कि अगर कि मन भी ऐसे डूलता रहे और हम सोचें कि उसमें कोईन जो है मुझे दिखाई देगा आपने देखा होगा एक्जाम में आपके समस्या ये होती है क्यों देखो ये बगल वाला तो उपर दे अब मैं पीछे रह जाओंगा उसको न दिमाग उसी में लगा पड़ाएं आपका दिमाग इतना हल डोल हल डोल कर रहा है कि जो बीतर मेमरी रुपी जो कौईन है न आपको दिखता ही नहीं है एक बार मन को स्थीर कर लीजिए मन को स्थीर करने की दिकत है तो जड़ा डिप ब्रिफिंग कर लीजिए तीन चार भार घहरी सांथ लीजिए एक दम सिना तान करके आग बंद करके कुछ पल बैठिए मन सीर हो जाते ही वो कौईन जैसे दिखने लगता है आपके मेमरी के भीतर पड़ी वी चीज यूही उभर करके आना शुरू हो जाती है और इसलिए इश्वर ने जिसकी मेमरी ज्यादा है उसको एक्ष्टा एनर्जी दी है ऐसा नहीं है जी हम सबको हम हमारे सबका जो इंट्रेट प्रोड़क्ट है परमात्मा ने बहुत बढ़ाय हुआ है हम किसको पनवाते हैं किसको बढ़ाते उस पर निर्भर करता है तो आप इसको बहुत आसानी से कर सकते हो आपने से जो लोग पुराने शास्तों को जानते होंगे कुछ तो कभी यूटूब पर भी कुछ चीज़े अवेलेबल होती है कुछ शतावधानी लोग होते हैं उनको एक सांथ सो चीज़े आदाती है हमार ख़ि Molstoffaram 12 में कहता हूं मन स्थी रखिये आप अपने पास चीज़े पड़ी है हो अपने आप आना शुरू हो जाएगी आपको दिखना शुरू हो जाएगी आपका उसका दमर होना शुरू हो जाएगा और वही बहूत बढ़ी प्रताकेद था माननिय प्रधान मंत्री जी आपने जिस इसनेह पूर्ट सरलता से हमें ध्यान की विधी सिखाई निच्चे ही मेरी तरह सबका मन खिल उठा है धन्यवाद महुदे माननिय प्रधान मंत्री जी खनीत संसाधनों से समरिद्ध राज मनोरम परियठन इस्थल रामगड जहरखंड से कक्षा दस्वी की छात्रा श्वेता कुमारी आपसे अपने प्रश्ण का समाधान चाहती है श्वेता कृपिया अपना प्रश्ण रखिए माननिय प्रधान मंत्री जी मेरी पढ़ाई में प्रोड़क्टिविटी लाग कर समिक अधिक होती है पर सब मुझे दिन में परण्डी को बोलते हैं मैं क्या करूं धन्यवाद श्वेता आधर नियव प्रधान मंत्री जी नमो एक के माध्यम से प्राप्त प्रश्ण जिसमें राघव जोशी के सामने एक अजीब सी दुविधा है माबाब हमेशा कहते हैं पहले पढ़ाई करो फिर खेल खूद करो लेकिन उन्हें लगता है कि खेलने कूदने के बाद पढ़ाई करते हैं तो उन्हें चीजे बहता तरीके से समझ में आती है कृपिया रागवेवं श्वेता के साथ साथ उन जैसे कई विद्धियार्थियों को समझाएं कि वैसा क्या करें कि उनकी प्रोडक्टिविटी श्रेष्टितम हो हम सब की दुविधा का समाधान करने की कृपा करें माने ने प्रधान मंत्री जी ये बत सही है कि हर कोई चाहता है कि उसके समय का सदूपयोग हो जिस काम के लिए समय लगाया है उसका उतना ही उसको लाग मिले और ये अच्छी सोच है और ये आवश्चक भी सोच है कि हमें हमेशा जागरत रुप से प्रयास करना चाहिए कि क्या मैं जो समय लगा रहा हूं मैं जो समय खपा रहा हूं उसका मुझे आउटकम मिलता है कि नहीं मिलता है आउटपूर तो दिखेगा आउटकम नहीं दिखेगा इसलिए पहले तो खुद मैं एक आदर लानी चाहिए कि मैंने जितना इन्वेस्ट किया उतना मुझे प्राप्त हुआ के नहीं हुआ और इसका हम हिसाब किताब लगा सकते हैं और ये आदस हमको डालनी चाहिए कि भी मैंने आज मैथमेटिक के पीछे एक घंटा लगा दिया तो मुझे उस एक घंटे में जो मुझे करना था वो मैं कर पाया या नहीं कर पाया उसमें से जो सवाल मुझे कठीन लगते थे वो मुझे सहज हो गए नहीं हो गए मतलब मेरा आउटकम इंप्रूव हो रहा है ये हमें एनालिसिस करने की आदत लाने चे बहुत कम लोगों को एनालिसिस के आदत होती है वो एक के बाद एक कुरा करते ही जाते है करते ही जाते है करते ही जाते है और बाद में बाद में पता ही नहीं रहता कि अरे वो ज़्यादा ध्यान देने की जरूत थी उसको मैंने ज़्यादा ध्यान देने की जरूत नहीं थी कभी-कभी क्या होता है हमारे अपने टाइम टेबल में जो सबसे सरल है जो सबसे प्रिय है हम गुम फिर करके उसी में गुज जाते हैं मन करता है चलो इसी को कर ले क्यों आनन्द आता है और उसके कारण जो कम पसंद है थोड़ा कठीन है उससे बचने की कोशिश करते हैं आपने देखा होगा हमारा बॉड़ी जो है न है वो बॉड़ी शब्द मेरा अच्छा नहीं है लेकिन सरलता के लिए बता देता हूँ कभी-कभी लगते हैं हमारा बॉड़ी चीटर है आप ताय करें मुझे ऐसे बैठना है आपको पता ही नहीं होगा हाथ पर यह जो ओरिजिनल स्वफाए वहाँ बॉड़ी आपको ढ़ल जाती है फिर जांपूत होकर कैसे कर लोकर फिर हो जाते हो मतलब यह बॉड़ी जैसे चीटर है न वैसे मन भी चीटिंग करता है कभी-कभी और इससे ये हमें इस cheating से बचना चाहिए हमारा मन हमारा cheater नहीं बनना चाहिए वो कैसे बन जाता है कि जो चीज मन को पसंद आए हम उसी पर चले जाते हैं हमें जो जरूरी है महत्मा गांदी जी स्रेय और प्रेय की बात करते थे जो चीज स्रेयस कर है और जो चीज प्रिय है व्यक्ति स्रेयस करके बजाए प्रिय की तरब चला जाता है जो स्रेयस कर है उस पर हमने चिपक के रहना चाहिए ये बहुत आवशक होता है और उसी पी तरब अगर मन cheating करता है वहां ले जाता है फिर खिंच के ले आओ तो आपकी productivity ने आपका outcome बढ़ेगा और उसके लिए प्रियास करना जी दूसरा ये जो सोचना कि मैं रात को पड़ू तो अच्छा होता है कोई कहता है मैं सुभे पड़ू तो अच्छा होता है कोई कहता है खाना खा करके पड़ू तो अच्छा होता है कोई कहता है भूका रहे करके पड़ू ये हरे के अपने अपनी प्रकृती होती है आप observe किजी अपने आपको किस चीज में आप comfortable है actually है आप comfort होने चाहिए अगर आप comfort नहीं है उस परिशत से, बैठने से, उठने से तो आप शायद उसको नहीं करेखा अब कुछ लोग ऐसे होते हैं कि एक ही प्रकार की जगा होगी तम निंद आएगी उसको मुझे आद है मैं बहुत साल पहले एक movie देखी थी उस movie में एक दर्श आता है कोई एक व्यक्ति जुगी जोपड़ी के पास अपनी जीन की गुजारता है और फिर अचानक कोई अच्छी जगा पर रहने जाता है उसको नसीब आता है लेकिन निंद नहीं आ रही है और निंद क्यों नहीं आती तो फिर अपना दिमाग खपाता है तो वो जाता है रेलवे स्टेशन पर और रेल की पट्री की जो आवाज खटापटी आवाज उसको टैप करता है और घर में लाकर करके और टैप रेकट सुरू करता है और फिर सो जाता है निंद आ जाती है उसका वो कमफट हो जाता है जब तक उसको वो अब हरे के लिए कोई कहे कि टैन की आवाज आएगी तो तो तुम्हें निंद आएगी हरे के लिए जरू नहीं होता है उसको वो कमफट लगा मैं समझता हूँ कि हमने हमें भी पता होना चाहिए इसका प्रेशर बिलकुन मत रखिए जिस चीज में आपको आनंद आता है आपको कम से कम उसके लिए अपने आपको एड़्जेस करना पड़ता है वो रास्ता छोड़ने की जरूरत नहीं है लेकिन उस कमफट अवस्था में भी आपका काम है आपकी पढ़ाई आपका काम है मैक्सिमम आउटकम उसमे से जराबी हटना नहीं है और मैंने देखा है लोग कैसे काम करते हैं कभी जब हम सुनने को तो अच्छा लगता है कि फलाना वेक्ति बारा घंटे काम करता है चौदा घंटे काम करता है अठारा घंटे काम करता है सुनना अच्छा लगता है लेकिन actually 18 गंटे काम करना क्या होता है मेरे जीवन में एक बहुत बढ़ा लेशन है मैं जब गुजरात में था तो केका शास्त्री जी करके एक बहुत बड़े विद्वान थे स्वयम तो पाँटवी साथ भी कक्षा तक ही पड़े थे लेकिन अनेक गंट लिखे थे उन्हों दर्जन में गंट लिखे थे और वो पदमसम्मान से भी सम्मानित थे वो जीवी तरहे थे 103 साल और जब मैं वहाँ था तो मैंने उनकी शताबदी का ओफिशल कारकम सरकार का किया था मेरा उन्हों तरह बड़ा निकर रिष्टा देश था था बड़ा प्यार रहता था मुझ पर उनका तो मैं बहुत साल पहले तब तो मैं मुख्यमंत्र भी नहीं था तो हमने एक बार कारकम बनाया कि उनको लेकर के राजस्थान के तीरतिक श्यत्र पर में उनको दर्शन करने के लिए ले जाऊँगा तो मैं उनको लेकर के चला तो हम एक वेहिकल में से सब लोग मैं देखता था कि उनके पास बहुत कम लगेज था लेकिन उसमें भी जाणा लगेज उनकी लिखने पढ़ने की चीजें थी कहीं रेल्वे का क्रॉसिंग आता था तो बंध हो जाता था रुख जाना पड़ता था जब तक ट्रेन पारित नहीं होती दर्वाजा खुलता नहीं था आगे बढ़ते हैं अब उस समय हम क्या करते हैं हम या तो नीचे उतर के स्थोड़े चेह लेंगे या कोई सिंग्चना बेजता हो कर तो लेकर के खाएंगे हम अपना समय मैं देखता था कि जैसे ही खड़े की गाड़ी वो अपने थेले में से कागे निकालते थे और एकदम से लिखना शुरू करते हैं तब उनकी उमर मैं समाता हूँ असी तो करी पहुंच की होगी याने समय का कैसे उपयोग करना आउटकम किसको कहते हैं मैं इतनी बारी किस उनको देख रहा था और शायद तिर्थे यातरा के समय में रिलेशन रहना गुमना फिरना देखना बात हैं को सारा प्माजू मैं अपना काम करते ही रहना किसी भी परिस्थिति में करते रहना मैं समझता हूँ यह बहुत आवश्यव होता है जीमन में इसे बहुत किज मिलता है अब्सक्राइब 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 Honorable Sir, thank you for making us understand the importance of self-analysis and realizing that we should learn joyfully for rising to excellence Honorable Prime Minister Sir Erica George, a student of class 9th from the beautiful lush green land with Eucalyptus Forest Udhampur Union Territory of Jammu and Kashmir seeks your guidance Erica, please ask your question Greetings Honorable Prime Minister Sir I am Erica George from APS Udhampur Jammu and Kashmir from 9th Sir, the question that I wanted to ask was nowadays there is a lot of competition especially in the academic fields and in a country like India in this case there are a lot of people who are really very talented and knowledgeable but due to some reason they could not appear for the exams maybe they could not choose the right path or maybe they do not have the proper counseling so sir, in this case what can we do for these people so that the talent of these people does not go to a waste and instead can be utilized in a better and efficient way thank you sir thank you Erica Honorable Prime Minister Sir Hari Om Mishra a class 12 student from industrial hub Gautam Bhutnagar Uttar Pradesh is preparing for his board exams and wishes to ask a similar question that has been invited by a competition organized by ZTV Hari Om please ask your question hello my name is Hari Om Mishra and I am the 12th student of Cambridge School of Nolida of 12th student my master today is the question that this year has been changed in the admissions in the college and the board has been changed in the pattern in the pattern of the board in the pattern so in all these changes we are now in the administration we are now in the board in the administration or in the college in the administration in the administration Thank you, Hari Om. Honorable Prime Minister Sir, just like Erika and Hari Om, many students from different parts of the country have expressed their anxiety and concern about whether to focus on studies, competitive exams, board exam preparation or college admission. We all seek your guidance, Honorable Prime Minister Sir. One issue is competition. The second issue is that this exam is done or that exam is done. If you have two exams, then what is it? I don't think I should study the exam. The wrong thing is. I will study this exam, then I will study this exam. I will study this exam. This means that you are studying the exam. You are exposed to the exam. We are exposed to the exam. You are exposed to the exam. You are exposed to the exam. से हम पूरी तरह उसको आत्म साथ करेंगे फिर वह बॉड का एक्जाम है या एंटरंस एक्जाम है या जॉब के लिए कोई इंट्रविया एक्जाम है कहीं पर भी हो सकते एक्जाम अगर आपने अपनी शिख्षा का पूर्ण रुप से एक शाक्षाकर किया है आत्मसाथ की है तो आपको एक्जाम का रूप क्या है वो रुकावट नहीं बनता है और इसलिए अपने आपको एक्जाम के लिए तयार करने के दिमाग खपाने के बजाएं अपने आपको योग्य शिक्षित व्यक्ति बनाने के लिए विशय को मास्टर बनने के लिए हम महनत करें फिर परणाम जो मिलेगा सो मिलेगा जहां पहली आएगे वो उसको पहले मुकाबला करेंगे जब दूसरा आएगा दूसरे जब मुकाबला करेंगे किस लेवल की गेम के लिए खेलना है उसके लिए नहीं करता है महनत, फिर वो तैसिल में खेलेगा, तो वहाँ अपना कर्तब दिखाएगा, डिस्टिक में खेलेगा, वहाँ कर्तब दिखाएगा, नेशनल खेलेगा, वहाँ कर्तब दिखाएगा, इंटरेशनल खेलेगा, वहा कर से निकल करके मेरे पास ये संपूठ है मैं लेकर के जा रहा हूं अगर मैं वहां से निकला तो ठीक है नहीं निकला तो मैं कोई और रास्ता ढूंड़ूंगा तो मुझे लगता है कि एक तो इसमें ये सोच रहती है दूसरा कॉंपुटिशन देखिए दोस्तों कॉंपुटिशन को हम जीवन की सबसे बड़ी सौगात मानना चाहिए अगर कॉंपुटिशन नहीं है तो जिन्द की किस चीज कीजी फिर तो हम ऐसे ही खुज रहेंगे वाँ कुछ नहीं हम है बस ऐसा नहीं होना चाहिए सच मुझ में तो हमने कॉंपुटिशन को इन्वाइट करना चाहिए तभी तो हमारी कसोटी होती है मैं तो कहूंगा घर में भी कभी छुट्टी का दीन है पढ़ना नहीं है एक्जाम नहीं कुछ नहीं है तो भाई बहन बैठ करके कॉंपुटिशन लगाओ तुम चार रोटी खाते हो मैं पाच खाता हूँ तुम पाच खाते हो मैं छे खाता हूँ अरे करो तो कॉंपुटिशन जिन्दगी को कॉंपुटिशन हमने निमंतर देना चाहिए कॉंपुटिशन जिन्दगी को आगे भणाने का एक अच्छा माध्यम होता है जो हमें अपना भी इवैलूशन करने लगता है दूसरा मैं जिस पीड़ी का हूँ या आपके माता पिता जिस पीड़ी के हैं उनको वो चीजे नसीब नहीं थी जो आपको नसीब हो रही है आप उस भाग्यवान जनरेशन में है जो भाग्य आपके पहले की किसी भी जनरेशन को इतनी बड़ी मात्रा में कभी नहीं मिला है और वो है जैसे competition ज़्यादा है तो choice भी ज़्यादा है अउसर भी अनेक है आपके परिवार में इतना अउसर नहीं थे आपने देखा होगा दो किसान हो माली जो उसकी भी दो एकड़ भूमी है इसकी भी दो एकड़ भूमी है लेकिन एक किसान है चलो भाई गुजारा करना है गंदार केखेटी करते रहो अपना गुजराच चल जाएगा दूसरा किसान है वो सोटता है नहीं नहीं दो एकड़ भुमी है ऐसा करूँगा बंथड ये करूँगा बंथड ये करूँगा पिछली साल ये किया तद इस बार ये करूँगा ये दो चीजे नहीं करूँगा आप देखेंगे कि मुझे दो एकर भुमी में ही ऐसे ही आराम से बैटा हुआ गुजरा कर लेता है जिन्दगी ठहर जाती है जो रिस्क लेता है प्रवक करता है नई चीज लेता है नई चीज जोडता है वो इतना आगे बढ़ जाता है कि जिन्दगी में कही रुकने का नाम नहीं लेता है वैसा ही वैसा ही हमारे जीवन में है हमें गर्व करना चाहिए कि हम इतनी स्परधा के बीच में अपने आप को प्रूव कर रहे हैं और हमारे पास अनेग चोईस है ये स्परधा नहीं तो वो वो स्परधा नहीं तो वो वो स्परधा नहीं तो वो ये रास्ता नहीं तो ये रास्ता ये रास्ता नहीं तो ये रास्ता मैं समझता हूँ कि हम इसको अपर्चुनिटी माने एक अवसर माने और मैं इन अवसर को छोड़ूँगा नहीं मैं इस अवसर को कभी ने कभी जाने नहीं दूँगा ये भाव अगर पैदा करेंगे तो मुझे पक्का विश्वात है कि competition आपके लिए इस यूग के सबसे बड़ी सोगात के रुप में आप अनुभाव करेंगे माननिय प्रधान मंत्री जी आपने हमें ज्यान को आत्मसाथ करने की प्रेरना दी जिससे जीवन में सफलता मिलती है आपका धन्यवाद शद्धे प्रधान मंत्री जी नवसारी गुजरात से एक अभिभावक सूश्री सीमा चिंतन देसाई आपके समुक एक प्रश्ण रखना चाहती है महोदया, कृपया अपनी बात रखे आप सिर्फ बोलते हैं और जो बोलते हो, वो करके दीखाते हो सेमस सरी प्रश्ण भातिया ग्रवे अंचर की बालिकाओं ही तो अनेकी उच्छाए चल रही है इसके टगति के लिए हमारा समाज क्या युद्धा ने सकता है कृपया माथ दश्री धन्यवाद धन्यवाद महोदया, मान्यवर, सीमा चिंतन दिसाई जी, ग्रामिन शेत्र की बालिकाओं की सिक्षा को लेकर चिंतित हैं और श्रीमान से जानना चाहती हैं कि इस दिशा में आपके मंतव्य क्या हैं? माने नियवर, प्रधान मंत्री जी बैसे मैं समझता हूँ कि स्थितियां काफी बदली हैं पहले के समय में जब शिक्षा की बात आती थी तो माबाप को लगता था कि बेटे को पढ़ाना चाहिए अपने लिमिटेर समसाधन से भी उनको लगता था कि इतने ही स्थिति हैं चलो बच्चा पढ़ेगा तो कुछ कमाएगा और कभी-कभी कुछ माबाप ये भी कहते थे अरे बेटी को पढ़ा कि क्या करना है वे उसको नोक्री थोड़ी करवानी है अब वो तो अपना ससुराल जाएगी वो अपना जिनिगी का गुजरा कर लेगी ये मानसिक्ता का कोई एक कालखन था हो सकता है आज भी कुछ गाउं में कहीं पर इस प्रकार की मानसिक्ता बची हुई होगी लेकिन बाए लाज आज सितियां बदली है और समाज बेटियों के सामर्थ को जानने में अगर पीशे रहे गया तो वो समाज कभी आगे नहीं बढ़ सकता कभी कभी तो आपने ऐसे परिवार देखे होंगे जहां पर ये कहते होंगे भाई बेटा तो होना ही चाहिए ताकि बुढ़ापे में काम आएगा बेटी तो क्या है वो तो सुसुराल चले जाएगी वो क्या काम की ऐसी भी एक सोच हमारे समाज में है और कभी तो थी लेकिन इत्यास अनुभाव करता है और मैं इन चीजों को बड़ी बारी के से देखता हूँ मैंने ऐसी कई बेटियां देखी है जिन्होंने माबाप की क्लोती बेटी माबाप के सुख और उनके बुढ़ावी की जिन्ता के लिए खुद ने शादी नहीं की और माबाप की सेवा में जिन्दगी खपा दी जो बेटा नहीं कर सकता बेटियों ने किया और मैंने ऐसे भी परिवार देखे हैं कि घर में चार बेटे हैं चार बेटों को चार बंगला है सुख चैन की जिन्दगी है दुख कभी देखा नहीं है लेकिन माबाप बुर्दा सम्मे जिन्दगी गुजार रहे हैं ऐसे भी बेटे मैंने देखे इसलिए पहली बात है समाज के अंदर बेटे बेटी एक समान कोई भेदफाव नहीं ये आज के यूग की अनिवार्यता है और हर यूग की अनिवार्यता है और भारत में कुछ विक्रूतियां आई है आने के कुछ कारण रहे होंगे लेकिन ये देश गर्व कर सकता है अगर गवर्नन्स की बात याद करें तो किसी जमाने में अहल्य देवी का नाम आता था बेस्ट गवर्नन्स के रूप में कभी वीर्ता की बात आए तो रानी की जहा ही तो थी यहने कोई यूग ऐसा नहीं होगा और हमारे यहां तो विदूशी ज्ञान का भंडार बेटियों ने करके दिखाया है तो पहले तो हमारी अपनी मान सिक्ता दूसरा आज थिती बदली हुई है आज तो आप देखेंगे नए जो बच्चे स्कूल आते हैं तो बेटों से ज़्यादे बेटियों के संग्या होती है यह हिसाब आ रहा है आज जो बेटियों के एस्पिरेशन हैं अकांख्षाएं हैं वो कुछ करद किजरने के जो जज़बा है शायद कोई भी हिंदुस्तानी गर्वकर ऐसा है और उसको हमने अवसर देना चाहिए और उस अवसर हमने इंस्टिटूश लाइट करना चाहिए कोई एक परिवार अपने तरीके से कर ले सा नहीं जैसे आपने देखा हो का खेल कुद में आज खेल कुद में किसी भी स्थर का खेल चलता होगा भारत की बेटियां हर जगात में कहीं कहीं अपना नाम रोशन कर लिए विज्ञान का छेतर देखिए इतने बड़े बड़े एचिवमेंट विज्ञान के आते हैं तो देखोगे दूसमें आदे से अधिक तो हमारी बेटियों ने कुछ ने कुछ पराकरम होता है विज्ञान के शेतर में अब दसवी बारावी के रिजल देख लीजिए बेटों से तो आज हर परिवार के लिए बेटी एक बहुत बड़ी एसेड बन गयी है और यह अच्छा है अब आप देखिए तो गुजराद से ही हैं जिन्हों ने सवाल पूछा है गुजराद में जैसे पच्छाइती Raja बहुंसता है अच्छी पंचैती Raja बहुंसता है पचात प्रतिशत elected बहने हैं। कानुनन भी होता है कि 15 प्रतीशत लेकिन एक्चुली चुनाओं के बाद सित ये बनती है कि चुनी हुई महिलाओं के संक्या 53% 54% 55% है यह वह अपने रिजर्ट सिट से जीती है लेकिन वह सामाने सिट से भी जीत करके 55 प्रतीशत तक कभी-कभी जाता है और पूरुस 45% प्रत प्रतलब समाज का भी माताओं बहनों पर विश्वाग बढ़ा है तभी तो जाकर के वो उन प्रजन पतिनीदी बनकर क्या से जब आज हम आजादी का अमृत महों सो बना रहे हैं आज हिंदुस्तान की पार्लामेंट में सबसे जादा आज तक के कालखन की सबसे जादा विम उनको लोग ज्यादा चुनना पसंद करते हैं भले वो पाटवी हैं तो साथवी वाली बच्ची को बहन को चुना मैं जीतने के पसंद करेंगे याने समाज में भी सिख्षा के प्रती सम्मान का भाव हर्ट सरपन नजरा रहे हैं आज आप एजुकेशन फिल्ड देख लीज मैं किसको रास्ता नहीं दिखा रहा हूं पुलिटिकल पाटी वालों को लेकिन कभी-कभी संभावना है कि पूरुस जुलूस निकालेगे कि टीचर में हमारा इतना परसंट आरक्षन दय करो क्योंकि जादातर टीचर हमारी माताएं बहने हैं उसी प्रकार से नर्सिंग में जादातर जो सेवा भाव मात्रुभाव होता है वो आज नर्सिंग के ख्षेतर में भारत का गवरो बढ़ा रहा है भारत की नर्सिंग दुनिया में जहां जा रही है भारत के आन बान शान बढ़ा रही है इवन पुलिसिंग में पुलिसिंग के अंदर आज हमारी बेटिया बहुत बड़ी मात्रा में आ रही है, अब तो हमने NCC में बेटियां, साइनी स्कूल में बेटियां, आर्मी में बेटियां, जीवन के हर खेत्र में, और ये सारी चीज़ें institutionalize हो रही हैं, और मुझे समाज से भी यही आग रहे हैं, कि आप बेटे बेटी में कोई अंतर मत किये दोनों को समान अउसर दीजिए, और मैं कहता हूँ, शायद समान investment से ही, समान अउसर से ही, अगर बेटा 19 करेगा, तो बेटी 20 करेगी, इसमान अउसर। को आपकी प्रेणा से नई उडान मिली है, आपका धन्यवाद। अंसर तो हर बेटा आपकी पावित्रा राव, काईटली आस्क ये प्रेणा अपक्ष्ट। नमश्कार प्रधान मंत्री जी जैसा कि हमारा भारत और तरक्की करने के लिए अग्रसर है इसको कायम रखने के लिए हमारी नई पीडी को और क्या कदम उठाने होंगे आपके मार्देशन से भारत स्वच्त हुआ ही है और आने वाली पीडी इसके पर्यावरन संडक्षन में और क्या योगदान दे क्रिप्या मार्देशन करे दिन्यबार सर नई दिल्ली से ग्यारवी कक्षा के चात्र चैतन्य लेले अपने मन में उठने वाले इसी प्रकार के एक अन्य प्रश्न का समाधान चाहते हैं चैतन्य क्रिप्या अपना प्रश्न पूछिए प्रणाम माननिय प्रधान देजी मेरा नाम चैतन्य है मैं कक्षा ग्यारवी का देवी विद्याले का चात्र है मेरा आपसे प्रश्न यह है कि हम अपने पर्यावरन को स्वच और भैतर कैसे बना सकते हैं धन्यवाद धन्यवाद चैतन्य Honorable Prime Minister Sir, the youth of India just like Pavitra and Chaitanya want to breathe in a clean and green India a dream close to your heart we all wish to know how to keep India and our environment pristine and perfect in every sense of the word we all look forward to your guidance Sir वैसे यह परिश्चा पर चर्चा से जुड़ा विश्य तो नहीं है लेकिन जैसे परिश्चा के लिए अच्छा environment चाहिए वैसे पृत्वी को भी अच्छा environment की ज़रुत होती है और हम लोग तो पृत्वी को मा मानने वाले लोग है मैं सबसे पहले तो आज मुझे अउसर दिया है तो मैं सारवजेनी की रूप से हमारे देश के बच्चों को बालक बाली काउं का रदेश से धन्यवाद करना चाहता हूं और मैं अनुहो करता हूं कि मैं प्रधान मंत्री बनने के बाद पहली बार जब पंद्रा अगस को लाल के लिए से भाषन कर रहा था तो मेरे भाषन के बाद ज़्यादा था लोगों ने सवालिया निसान लगा डाले थे कि ठीक है मोदी जी ने कहतो दिया लेकिन हो सकता है क्या और उसमें मैंने स्वच्चता की बाद कही थी थोड़ा ये भी अचरत था कि देश का प्रधान मंत्री ये तो जगा ऐसी है कि वहाँ स्पेस की बात करनी चाहिए विदेश निजी की बात करनी चाहिए सइन्य शक्ती की बात करनी चाहिए ये आद्मी कैसा है स्वच्चता की बात कर रहा है कहीं को आफिर हुआ था लेकिन जो भी आशंकाई व्यक्त की गई थी उन सब को गलत सिद्ध करने का काम अगर किसी ने किया हो या स्वच्छता के मेरे भावना को चार चाम लगाने का अगर किसी ने काम किया हो तो वो मेरे देश के बालक बालिकाओं ने किया स्वच्छता की इसी आत्रा में आज हम जहां भी पहुँचे है अगर उसकी मैं सबसे जादा क्रेडिट अगर किसी को देता हूँ तो मेरे देश के बालक बालिकाओं को देता हूँ मैंने इसे सेक्ड़ो प्रसंग सुने है जहां पांट पांट छेचे साल के बच्चों ने अपने दादा दादी नाना नानी को टोका है दिन में दस बार कि इधर मत दालो मोदी जी ने मना किया है इधर मत फैको मोदी जी को अच्छा नहीं लगेगा यह बहुत बड़ी ताकत है और आप शायद उसी पीडी के होने के कारण आपने उसी भावना के साथ सवाल पूशा है मैं आपके सवाल का स्वागत करता हूँ यह बात सही है कि आज पूरा विश्व हो ग्लोबल वार्मिंग के कारण एंवार्मेंट के कारण बहुत परिशान है और उसका मूल कारण है कि हमने अपने संसाधनों का मिस्यूज किया है हमारे पांस परमात्मा ने जो विवस्ताइद दी है उसको हमने बरबाद कर दिया है अब हमारा दाईट्व है अगर आज मैं पानी पी रहा हूँ या मेरा भागे में पानी है आज अगर मैं कहीं नदी देख पा रहा हूँ आज अगर मैं किसी पैड की छाया में खड़ा हूँ तो उसमें मेरा कोई contribution नहीं है ये मेरे पुर्वजों ने मेरे लिए छोड़ा हुआ है जिस चीज को आज मैं उपभोग कर रहा हूँ वो मेरे पुर्वजों ने मेरे लिए दिया है क्या मेरे बात की पीड़ी को मुझे भी कुछ देना चेक नहीं देना चाहिए देना चेक नहीं देना चाहिए अगर मैं बचाऊंगा नहीं तो दूंगा क्या और इसलिए जैसे हमारे पुर्वजों ने हमें दिया उनका रण स्विकार करने के लिए और हमारी आगे की पीड़ी को देने के लिए जिम्मेवारी स्विकार करते हुए हमने अपना दाईत्व निभाना चाहिए ये हमारा कर्तब्य है अब ये कोई सरकारी कारकम से सफल नहीं होता है जैसे मान लीजे मैं कहता हूँ कि फिस सिंगल यूज प्लास्टिक इससे बचना चाहिए लेकिन हमारे ही परिवार में भाशन भी हम करते हो सिंगल यूज प्लास्टिक से बचना चाहिए लेकिन शादी का कार अगर हम किसी नहीं का आता है घर में देखते है तो उस पर इस प्लास्टिक का बहुत सुन्दर रेपर करके आता है हम निकाल के दो के फैंक देते अब ये हम जो सोचते हैं उसके विप्रीत है तो सहच स्वभाव कैसे बढ़े कम से कम मेरे परिवार में मैं सिंगल यूज प्लास्टिक बिल को हमारे घर में उप्योग नहीं करने दूगा तो हमें एन्वारमेंट के लिए कुछ कुछ मदद कर रहे हैं और अगर देश के सभी बच्चे इस काम को करने लग जाए तो फिर आज जो हमारे आपने देखा होगा मैं गुजरात में पशु आरोगी मेले लगा रहा था जब मैं मुख में तुछ था और पशु आरोगी मेले लगाता तो आपको अहरानी होगी मैं गुजरात के अंदर पशुओं की दाद की ट्रिट्मेंट डेंचर ट्रिट्मेंट करवाता था पश्वों को मोती बिंदु होता है मोती बिंदु का काम करता था और कुछ पश्वों के अपरशन करने पड़ते था तो मैं एक बार एक गायक दिखा उसके पेट में से कम से कम 40 केजी प्लास्टिक निकला था अब ये ये मानोता के विरुद्ध का काम है अगर ये हमारे अंदर संबेजना पैदा होती है कि मैं मुझे था अच्छा लगता है चलो वे हर्की भूल की थेली है लेकर के जाना अच्छा लगता है और फिर फैंट देता हूँ हमें अब यूज एन थो उस कल्चर से बचना पड़ेगा और हमें रियूज रिसाइकल और ये भारत में कोई नया पड़ रही है ये हमारे यां तो साथों से परिवार में आदत रही हुई है हम जितना जानदा संसाथनों का उप्योग करेंगे हम परियावरन को बरबाद करेंगे हम जितने संसाथनों का अप्तिमम यूटिलाइजेशन करेंगे हम परियावरन के रिक्षाइब आज देखिए हमारे electronic gadgets ये भी परियावरन के लिए एक संकर बनते जा रहे है आपने देखा होगा भारत सरकार ने अभी scrap policy निकाली हुई ताकि जो पुरानी गाड़िया है जो प्रदूशन परदा करती है उनको खतम करो उसमें से भी कुछ कमाई करो नई गाड़ी लाओ उस दिशा में बहुत बड़ी मात्रा में काम चलने वाला है उसी प्रकार से हम जानते है पानी का क्या महत्वा है पाउदे का क्या महत्वा है है प्रकृति का क्या महत्ता है हम उसके प्रति सेंसिटिव है क्या और यह सहज स्वभाव बनाना चाहिए अगर यह स्वभाव बना आपने देखा हुआ कोप 26 में मैंने एक विशे रखा था यूके में कांफरेंस हुई थी दुनिया के और मैंने कहा था उसमें कि हमारी जो लाइफस्टाइल है और इसलिए कहा है कि मिशन लाइफ की आवशक्ता है और मैंने मिशन लाइफ के लिए वहाँ स्वभत किया था कि लाइफस्टाइल फर एनवाइरमेंट लाइफ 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 मैं समझता हूँ कि हम भी अपने जीवन में बहुत छोटी आयू है चार मंजिला मकान है और हम भी लिट में जाते हैं अरे हम कोशिश करें हम चड़ जाएंगे क्या है तो हमारा हेल्द भी कभी फाइदा चोटी चोटी चीजें हम अपने जीवन में लाएंगे और इसलिए मैंने कहा था कि हमें दुनियाelnे में पी-3 मूअ जलाने की और conscious रहकर कि इसको प्रयास करेंगे तो मैं समझता हूँ कि हम चीजों को लाप करेंगे दूसरा हम आज जब देश आज़ादी का अमृत महुसो मना रहा है आज़ादी के 75 साल आज की जो पीड़ी है वो अपने जीवन की सबसे सफल पलों से गुजरती होगी तब देश शताब्दी मनाता होगा मतलब ये 25 साल आपकी जिन्दकी का है आपके लिए है आपका योगदान इस 25 साल में क्या हो ताकि हमारा देश उस जगा पे पहुँचे हम गर्व के साथ देश की शताब्दी आन बान शान के साथ दुनिया के सामने एक चहरा उंचा रख करके मना सके हमने अपने जीवन को उससे जोड़ना सके और उसका एक सिंपल सा मार्ग है कर्तव्य पर बल देना अगर मैं मेरे कर्तव्यों का पालन करता हूं मतलब कि मैं किसी के अधिकार की रक्षा करता हूं फिर कभी उसको अधिकार के लिए मांग करने के लिए निकलना ही नहीं पड़ेगा अज समस्या ये हैं कि हम कर्तव्यों का पालन नहीं करते हैं इसलिए अधिकार के लिए उसको लड़ना पड़ता है हमारे देश में किसी को अपने अधिकारों के लिए लड़ना न पड़े ये हमारा कर्तवे हैं और उस कर्तवे क्या उपाए भी हमारा कर्तवियों का पालन है अगर हम कर्तवियों का पालन करते हैं हमारे लिए जिम्मेवारिया है उसको पूरा करते हैं आप देखिए हमारे देश ने पूरे दुनिया के लोग हमारे यहां तो इन चीजों की चर्चा करते हैं तो लोगों को डर लगता है कहीं मोदी के खाते में हो जाएगा मोदी का जहेजेकार हो जाएगा इसलिए ज़रा संकोज करते हैं इसका जय जय कार करने में लेकिन जो हमारी यह वैक्सिनेशन हुआ है उसमें भी जब मैंने स्कूली बच्चों के लिए वैक्सिनेशन शुरू किया और जिस तेजी से हमारे देश में बच्चों ने दोड़ दोड़ करके वैक्सिन ले लिया यह अपने आप में बहुत बड़ी घटना है आप सबका वैक्सिनेशन हो गया है हाथ उपर करिए हाथ उपर करिए सबका वैक्सिनेशन हो गया अगर दुनिया के किसी देश में ऐसे सवाल को पूछने की हिम्मत नहीं कर सकता है हिंदुस्तान के बच्चों ने भी ये करके दिखाया है मतलब कि हमने अपना कर्टव्य का पालन किया ये कर्टव्य का पालन भारत की आनबान शान बढ़ाने का कारण बन गाया है उसी प्रकार से हमारे देश को आगे बढ़ाना हो प्रकृति की रक्षा करनी हो परियावर्ण की रक्षा करनी हो तो मुझे पक्का विस्वास है कि हम अपने कर्टव्य को सज़गता रुकवक अगर लगाएंगे, काम करेंगे तो हम उच्छित प्रणाम प्राप्त गर सकते हैं प्रधान मंत्री जी द्वारा परिक्षा पे चर्चा दोहसार बाईस ने हमारे जैसे करोडों बच्चों, शिक्षकों अभिभावकों की बेचैनी को उत्साह, उमंग, एवं सफल्दा की ललक में बदल दिया के लिए हम अत्यांत आभारी हैं This brings us to the end of this splendid morning of inspiration and encouragement of moments that will forever stay edged in our reminiscences We express our heartfelt gratitude and thanks to Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji for having spared his valuable time to be here with us and for inspiring us with his magnetic persona Thank you so much, sir आप सब आपके एनाउंसर आजाए यहां सारे सब को बुला लीजिए को जीदर आजाए को जीदर आजाए देखिए आज मैं सबसे पहले तो इनको बशाई देना चाहता हूं इन सबने इतने बढ़िया तरीके से इन सारी चीजों को कंड़क किया है कहीं पर भी आत्म विश्वास की कमी नजर नहीं आई आपने भी बारीके से अबज़र किया होगा मैं बराबर अबज़र करता था ऐसा सामर्ते यहां बैठे हुए हर एक में होगा जो टीवी पर देखते होंगे उनमें भी होगा और जो नहीं देखते होंगे उनमें भी होगा जीवन में जो सवाल के दाइरे में नहीं है लेकिन मैं जरूर कहना चाहूंगा कि हम सचमुष में जीवन में आनंद की अनुभूती करनी है तो अपने आपको एक quality दिख्सित करने का प्रयास करना चाहिए अगर उस वीधा को हम develop करेंगे तो आप हमेशा आनंदित रहेंगे और वो है गुणों के पुजारी बनना किसी में भी हम गुण देखते हैं quality देखते हैं तो हम उसके पुजारी बनते हैं उसको तो ताकत मिलती हैं हमें ताकत मिलती हैं हमारा स्वभाव बन जाता है कि जहां भी देखें अच्छी चीजों को अबज़र करें कैसे अच्छा है वो अबज़र करें उसको हम स्विकार करने का प्रयास करें खुद को उसमें ढालने का प्रयास करें इनोवेट करने का प्रयास करें जोडने का प्रयास करें अगर हम इर्शया भाव पनपने देते हैं, देखो यार यह तो मेरे से आगे हो गया, देखो उसका कुर्ता तो मेरे से भी ज्यादा अच्छा है, देखे यार यह इसके तो परिवार में इतना अच्छा वातावन है, उसको तो कोई तकलीब ही नहीं है, अगर यही विशेस्ताओं को औरों की शक्तियों को जानने समझने का सामर्त विक्सित करेंगे तो उन विशेस्ताओं को अपने में लाने का सामर्त है अपने आप विक्सित होना शुरू हो जाएगा और इसलिए मैं अपनी जिन्दगी में सफल होने के लिए आप सबसे आग्रह करूंगा कि जीवन में जहां भी मोका मिले जो विशेष है जो अच्छा है जो सामर्तवान है उसके प्रति आपका जुकाव होना चाहिए उसको जानने का समझने का स्विकार करने का बहुत ही और सुक की जिन्दगी जी पाएंगे इसी एक अपेश्जा के धायत मैं फिर एक वार ही आप सब का सबका बहुत बहुत अब्रद तयार्म करता हूं Performance चैना शांदार कारकम आप सब ने योजना की और आप सब लाज़ों से मुझे मिलने का मोका मिला कुत् indices लोगों को लगत कि focus on को समझा दिया होगा आपको लाब होता है, कैन नहीं होता है, बंचे मालुम नहीं है मेरा यह मेरा यह Méरा यह 2 मैं आपके मिजमें आता हूँ तो मैं 50 साल फ्रीचेखने हो जाता हु。 और मैं अपने आपको आपकी उमर से कुछ सीख करके ग्रोव करने की कोशिश करता हूँ यानि मेरी पीडी नहीं बदलती है मैं आपके साथ जुनने के काराण हमेशा आपके मन को समझता हूँ आपके आशाकांचाओं को समझता हूँ मेरी जिन्दिकी को उसमें ढालने की कोशिश करता हूँ और इसलिए ये कारकम मुझे बढाने में काम आ रहा है मेरे सामर्दों को बढाने में काम आ रहा है और इसलिए इसलिए मैं आपके बीच आता हूँ मुझे आठ अपने को ढालने के लिए अपने को घड़ने के लिए खुद को कुछ सीखने के लिए आप सबने समय दिया इसलिए मैं आपका अभारी हूँ बहुत बहुत धन्यवाद चाना वपना कहां से हो सब बरीली जिया शर्वास सर्व जिया शर्वास सर्व दिवां बरिजवासी जिया शर्वासी अपने कर्दवियों का पालन सजग होकर करना चाहिए ये उनका संदेश था बच्चों के लिए ये पल कभी न भूलने वाले हैं वो बच्चे जो यहां मौजूद हैं और इस करेक्रूम को देश में देश में देख रहे हैं उनको प्रेड़ना मिल रही है कि अपने इग्जाम्स की तैयारी कैसे की जाए बिना स्ट्रेस के प्रसनता से पढ़ाई की जाए ताकी एक्जाम्स भी अच्चे हो माता पिता भी खुश हो और टीछ भी खुश रहे This is young Vefaf Konogia of Kendriya Vidyale Janakpuri who asked his questions looking for motivation from the Honorable Prime Minister Children always love to come up to the Prime Minister to shake his hand and the Honorable Prime Minister always indulges children always a one-to-one conversation with every child as far as possible children of special talent special abilities children of India who want to excel with the inspiration of the Honorable Prime Minister for themselves and for the country प्रदान मंत्री जी ने बच्चों को कहा कि अपने आपको पहचानना चाहिए Self-Assessments करनी चाहिए और उस पहचान से अपनी दुनिया में पहचान बनानी चाहिए बच्चों की आँखों में चमक से यू लगता है कि प्रदान मंत्री जी का जो मेसेज है जो संदेश है उन तक पहचा है और एक नई उर्जा मानो यहां पर लहरा आ गई हो बच्चों को एक नई उम्मीद मिली हो और स्वयम प्रदान मंत्री जी के लिए इस तरह के सेशन बहुत खास होते है उन्होंने खुद कहा कि उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे उनकी अपनी उम्मर पचास साल कम हो गई हो और वो भी यूवा बन गए हो The youth, the energy, the enthusiasm of students, of the children of India is always so inspiring Manani Pradhan Mantriji का Talkatora Indoor Stadium से प्रस्थान हुआ और इसके साथ हम भी विदा लेते हैं हमारी पूरी टीम की ओर से नमस्कार तो यह आप सीधा प्रसान देख रहे थे क्रूआ मुआ प्रस्थान आप जाए ले क्साइब बाद शेंग you